Hello friends, welcome to English literature. Here we are going to discuss our English literature. Friends, ये जो हमारी क्लास होने वाली है ये मैराथन क्लास होगी आपके HTET के लिए, स्क्रीनिंग एग्जाम के लिए, Nvs, Kvs, D plus B, जहाँ कहीं भी हमारा english literature आता है तो ये रामबाण क्लास होगी फ्रेंड्स आपके लिए। तो फ्रेंड्स इस क्लास में हम Chaucer to modern English periods को डिस्कस करेंगे जो कि हमारे literature के पीरियड्स हैं। तो ओवरऑल जितने भी हमारे इंपॉर्टेंट राइटर हैं, पोइट हैं और उनके इंपॉर्टेंट वर्क हैं, उनको एक ही क्लास में हम डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ उनके द्वारा जो टर्म्स कॉइन की गई हैं उनको भी हम डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स let's start करते हैं बिना किसी देरी के। तो यहाँ पे हमारा जो literature रहने वाला है वो कहाँ से कहाँ तक रहेगा, चौसर से लेकर हमारा मॉडर्न तक, जो हमारा मॉडर्न english literature हम वहाँ तक का literature हम कवर करेंगे एक ही क्लास में। तो फ्रेंड्स let's start करते हैं बिना किसी देरी के। फ्रेंड्स तो देखना ये जो हमारा वर्क है इसमें जो हमारी पहली एज है उसमें एज ऑफ चौसर जो कि हमारी पहली एज है 1340 से लेकर 1400 तक ये एज चली थी फ्रेंड्स, जिसमें फ्रेंड्स मेजर राइटर हैं उनको हम डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ जो मेजर वर्क है उनको भी हम डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ के कुछ की वर्ड्स हैं जिनको हम देख लेते हैं। तो इस एज को क्या कहा जाता है, एज ऑफ चौसर, जो कि हमारी कहाँ से कहाँ तक रही थी, 1400 की जो एज थी उसमें चौसर थे वे डोमिनेटेड हमारे पोइट राइटर माने जाते हैं और चौसर को ही the father of English literature कहा जाता है और फादर ऑफ इंग्लिश पोइट्री कहा जाता है। और चौसर ने ही सबसे पहले हमारे जो वर्क थे, हम कह सकते हैं कि मिडल इंग्लिश लैंग्वेज में अपने वर्क लिखने स्टार्ट किए थे। वहीं अगर हम बात करते हैं तो चौसर ने अपने वर्क इटालियन लैंग्वेज में, फ्रेंच लैंग्वेज में और इंग्लिश लैंग्वेज में भी लिखे थे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे कुछ हमारे की फैक्ट्स हैं, की की फैक्ट्स हैं जो कि हमारे english literature से रिलेटेड हैं, जो कि एज ऑफ चौसर की है। तो फ्रेंड्स एक तो यहाँ पे बात कर लेते हैं हम, कोक्सटन प्रिंटिंग प्रेस आई थी फ्रेंड्स 1476 में आई थी फ्रेंड्स, तो उसकी जगह पे फ्रेंड्स 1476 कर लेना फ्रेंड्स, ठीक है। अब कर लेते हैं इसके जो की फैक्ट है उनकी बात। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन रहे हैं वो मैंने यहाँ पे राइट डाउन किए हैं जो कि प्रीवियस आए हुए हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इसमें ओल्ड इंग्लिश लैंग्वेज में जो वर्क हैं लिखे गए थे। फिर हमारे आते हैं मिडल इंग्लिश एज लैंग्वेज आई थी फ्रेंड्स, उसमें भी काफ़ी ज़्यादा वर्क लिखे गए थे। फिर आता है friends beginning of new learning from Italy and other European countries. पहले जो सबसे पहले जो रेनेसा आया था फ्रेंड्स वो इटली फ्रांस में आया था। उसके बाद धीरे धीरे जो रेनेसा होता हुआ, में रेनेसा का जो मीनिंग है वो है फ्रेंड्स न्यू आइडियाज़ का, न्यू इन्वेंशन का, न्यू हमारे थॉट थे लोगों के अंदर आए थे, प्रिंटिंग प्रेस वगैरह वगैरह आई थी, इन्वेंशन हुए थे फ्रेंड्स, ठीक है। बहुत से देशों की खोज की गई थी, ऐसे करके काफ़ी इन्वेंशन हुए थे फ्रेंड्स, ठीक है। तो वो फ्रेंड्स हमारे इंग्लैंड में भी आ गया था इस टाइम पे।
Edward third won victory over France. यहाँ पे जो हंड्रेड ईयर्स वॉर हुई थी फ्रेंड्स इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में, वहाँ एडवर्ड थर्ड ने विक्ट्री हासिल की थी फ्रांस के ऊपर। जब लुई चौदहवां था तो उसके मृत्यु के साथ ही जो एडवर्ड थर्ड थे उनको क्या मिला था, जो फ्रांस और ये हंड्रेड ईयर्स वॉर चली थी इसके में विक्ट्री मिली थी। अब आगे आता है लोलार्ड्स मूवमेंट। लोलार्ड्स मूवमेंट है फ्रेंड्स वो जॉन वाइक्लिफ के द्वारा चला गया एक मूवमेंट था जिसमें जो चर्च की सुपरमेसी पावर थी उसका विरोध किया गया था और जो जॉन वाइक्लिफ के फॉलोवर थे उनको लोलार्ड्स बोला गया है फ्रेंड्स। और जॉन वाइक्लिफ है उनको मॉर्निंग स्टार ऑफ रिफॉर्मेशन कहा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये आपको ध्यान रखना है। और जॉन वाइक्लिफ ने ही जो पहला बाइबल का ट्रांसलेशन किया था फ्रेंड्स। ठीक है, आगे आता है हमारा पीजेंट रिवोल्ट। पीजेंट रिवोल्ट है फ्रेंड्स वो थर्टीन एटी वन में पीजेंट रिवोल्ट हुई थी, जिसमें जो पीजेंट थे किसान लोग थे उन्होंने जो पावर थी इंग्लैंड में उसका विरोध किया था। ब्लैक डेथ की जो घटना घटित हुई थी वो थर्टीन फोर्टी सेवन में हुई थी और कहाँ कब तक हुई थी, थर्टीन फिफ्टी वन तक हुई थी। ठीक है, लगभग चार साल। इसमें फ्रेंड्स क्या हुआ था, प्लेग वगैरह कुछ बीमारी ऐसे आ गई थी जिससे कि काफ़ी लोगों की डेथ हो गई थी। अब आगे चलते हैं हंड्रेड ईयर्स वॉर, जो कि फ्रेंड्स थर्टीन थर्टी सेवन से फोर्टीन फिफ्टी थ्री तक लगभग पंद्रह एक सौ पंद्रह साल तक ये लड़ी गई थी, जो कि इंग्लैंड और फ्रांस। ये कोई ब्लड वाली वार नहीं थी फ्रेंड्स, इसमें जो वॉर थी वो शासन को लेकर थी। लुई चौदहवां था जो एक जगह थी फ्रेंड्स इंग्लैंड में, उसके शासन को लेकर थी। अब चलते हैं आगे जो अदर इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं। जॉन वाइक्लिफ्स बाइबल 1382 में ट्रांसलेशन किया था फ्रेंड्स। इससे पहले जो बाइबल थी वो लैटिन लैंग्वेज में लिखी गई थी। पहला ऐसा ऑथोराइज्ड वर्जन लिखा गया था जो कि जॉन वाइक्लिफ के बाद जॉन वाइक्लिफ ने लिखा था। और जॉन वाइक्लिफ के बाद जेम्स वन है, उन्होंने भी सोलह सौ ग्यारह में जो बाइबल है उसका ट्रांसलेशन किया था इंग्लिश लैंग्वेज में। अब चलते हैं फ्रेंड्स जो चौसर हैं उनके ऊपर। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो चौसर हैं उन्होंने तीन राजाओं का राज्यकाल देखा था फ्रेंड्स। उनमें बात कर लेते हैं तो एडवर्ड थर्ड था जो कि 1327 से 1377 तक इंग्लैंड के सिंहासन पर रहे थे। उनके बाद आए थे हमारे रिचर्ड सेकंड, और फिर जो लास्ट टाइम था चौसर की डेथ के टाइम पे वो रहे थे हेनरी फोर्थ। अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स जो इम्पोर्टेंट हमारे पोइट्स रहते हैं इस एज के, तो उनमें अगर हम बात करें तो फ्रेंड्स जो हमारे जियोफ्री चौसर हैं उन्होंने फ्रेंड्स क्या उनको क्या बोला जाता है, father of English literature as well as poetry बोला जाता है। और इन्होंने हीरोइक कैपलेट है उस टर्म का क्या किया था, क्वाइन किया था, फाउंडर बोले जाते हैं हीरोइक कैपलेट के। और फ्रेंड्स राइम रॉयल जो स्टेंजा दिया था वो भी चौसर की ही then है, जो कि सेवन लाइन एक स्टेंजा होता था जिसकी राइम स्कीम है वो A B A B B C है फ्रेंड्स। ठीक है, ये भी चौसर है उन्होंने ही दिया था। अब देखते हैं फ्रेंड्स जो हीरोइक कैपलेट होता है जो कि टेन सिलेबक सिलेबल होते हैं फ्रेंड्स, एक लाइन में टेन सिलेबल होते हैं, आयम्बिक पेंटामीटर में लाइन लिखी होती है और टू लाइन स्टेंजा होता है। और कहता है कि ये जो स्टेंजा है पहली बार यूज किया गया था the legend of good women में यूज किया गया था, और दूसरी बार जो कंटरबरी टेल्स है उसमें किया गया था।
तो फ्रेंड्स अब अगर हम बात करें कि इनके अदर वर्क्स की, तो फ्रेंड्स इन्होंने तीन लैंग्वेजेस में अपने वर्क लिखे थे। फ्रेंच लैंग्वेज में इन्होंने लिखा था the book of the book of Duchess, और इटालियन जो लैंग्वेज थी उसमें लिखा था the house of fools, the parliament of fowls, the legend of good women. ठीक है, तो ये तीनों वर्क किसमें है, इटालियन लैंग्वेज में है। अब बात कर लेते हैं इंग्लिश लैंग्वेज में। तो इंग्लिश लैंग्वेज में इन्होंने कंटरबरी टेल लिखा था फ्रेंड्स। कंटरबरी की टेल की बात करते हैं तो फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट ये इनका वर्क रहता है, जो कि मास्टरपीस वर्क माना जाता है english literature में। इसकी अगर हम बात करें तो इसमें फ्रेंड्स 24 हमारी क्या रहती हैं, टेल रहती हैं, जो कि बात करते हैं तो इनकी प्लानिंग थी चौसर की, ये एक पिलग्रिमेज गई थी फ्रेंड्स। ठीक है, तो वहाँ पे इन्होंने डिसाइड किया था कि हम तीस बंदे जाएँगे तो दो टेल आते जा रास्ते और दो टेल जाते रास्ते हम सुनाएँगे, लेकिन ओनली ट्वेंटी फोर ही टेल सुनाई गई थी, जो कि फ्रेंड्स उस टाइम की जो सोसाइटी थी उसको इंडिकेट करती है। इसको किसी एक क्लास में हम डिस्कस करेंगे कि ये टेल थी, ये कंटरबरी टेल थी, इसमें क्या कुछ रहता है, काफ़ी अच्छी है। इसमें लगभग चौबीस हमारी कविताएँ हैं, पोइम्स हैं, या हम कह सकते हैं कि स्टोरीज हैं। ठीक है, अब चलते हैं फ्रेंड्स, सेकंड हमारा राइटर रहता है Thomas Wyatt and Earl of Surrey. Thomas Wyatt हैं और सूरे हैं, उन्होंने पोइट्री की जो सोनेट फॉर्म है उसको क्वाइन किया था फ्रेंड्स। जो सोनेट है फ्रेंड्स उसको सबसे पहले हमारे पेट्रार्क ने फॉलो किया था, सॉरी फाइंड किया था। पेट्रार्क हमारे यूनानी एक पोइट माने जाते हैं, और जबकि हम इंग्लिश लैंग्वेज में बात करते हैं तो थॉमस वेट और अर्ल ऑफ सूरे ने सोनेट को क्वाइन किया था। अब आता है friends Totals Miscellany. Totals Miscellany very very important हमारा वर्क है, जो कि 1557 में पब्लिश करवाया गया था टोटल के द्वारा, विलियम टोटल के द्वारा, शायद विलियम टोटल ही था। जॉन गोवर, जॉन गोवर है वो फ्रेंड्स फॉलोवर ऑफ चौसर माने जाते हैं। इनके वर्क भी काफ़ी फेमस हैं फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट भी हैं। कन्फेसियो मेंटिस है वो लैटिन लैंग्वेज में लिखी गई थी। इनसे क्वेश्चंस ऐसे आते हैं कि कौन सा वर्क ऐसा था जो कि लैटिन लैंग्वेज में लिखा गया है, तो आपको ये पता होना चाहिए। वैक्स वोक्स क्लामेंटिस है वो फ्रेंच लैंग्वेज में, और स्पेकुलम मेडेंटिस है वो फ्रेंड्स इंग्लिश लैंग्वेज में लिखा गया था। फिर उसके बाद बात कर लेते हैं sir Thomas Malory, sorry sir Thomas More. Sir Thomas More का एक वर्क है जो कि फ्रेंड्स यूटोपिया है। पहली बार ये लैटिन लैंग्वेज में लिखा गया था। कब लिखा गया था? 1516 में लिखा गया था। फिर इसका इंग्लिश वर्जन आया था फ्रेंड्स 1551 में। तो फ्रेंड्स ये जो हम राइटर पोइट कर रहे हैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स ये, और ये क्विक रिवीजन लगे रहेगा आपके लिए, Nvs के लिए, और जो हमारा Htet है उसके लिए भी, स्क्रीनिंग एग्जाम के लिए भी, और Kvs के लिए भी। तो फ्रेंड्स इससे आपका रिवीजन है वो हो जाएगा लगभग एक से डेढ़ घंटे में ही। तो फ्रेंड्स मेरे साथ कंटिन्यू बने रहिए लास्ट तक, क्योंकि हम जो हमारी जितनी भी एजेज हैं, जैसे हमने अब चौसर की की, उसके बाद एलिजाबेथन, फिर उसके बाद हम करेंगे जो रेस्टोरेशन, रोमांटिक और मॉडर्न और विक्टोरियन एज को, सभी एजेज को इन इस क्लास में हम इंक्लूड करेंगे।
अब चलते हैं फ्रेंड्स अगले के ऊपर, जो कि निकोलस उडाल हैं। निकोलस उडाल हैं फ्रेंड्स, इन्होंने हमारी पहली कॉमेडी लिखी थी फ्रेंड्स, राल्फ रोस्टर रोस्टर, जो कि 1551 से 2 में पब्लिश की गई थी फ्रेंड्स। पहली कॉमेडी मानी जाती है english literature की। आगे आता है टॉमस नॉर्टन और टॉमस स्क्विल। टॉमस नॉर्टन और स्क्विल ने हमारी पहली ट्रेजेडी लिखी थी, जो कि 11 से 12 साल बाद में आई थी हमारी कॉमेडी की, जिसका नेम है गोरबोडक। ठीक है फ्रेंड्स, फ्रेक्स एंड कोरेक्स जो कि अदर टाइटल है इसका। तो फ्रेंड्स ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं हमारे स्टेट में, ऐसे ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आगे आता है हमारा sir Thomas Malory. Sir Thomas Malory है, उन्होंने मोर्टे डी ओथर लिखा था फ्रेंड्स, जो कि एक लैटिन वर्क है। आगे आ जाता है हमारा एलिजाबेथन एज। ये हमारी सेकंड एज आ गई है फ्रेंड्स, एलिजाबेथन एज। इससे पहले अगर हम बात करें तो हमारी फिफ्टीन सेंचुरी रहती है फ्रेंड्स, जिसको बेरन पीरियड इन इंग्लिश बोला जाता है, क्योंकि फ्रेंड्स इस टाइम पे कोई भी ऐसा इम्पोर्टेंट वर्क और राइटर नहीं आए थे फिफ्टीन सेंचुरी में। जितने भी जो चौसर के फॉलोवर थे उन्होंने चौसर को फॉलो करके चौसर के ही वर्क के ऊपर अपने वर्क लिखे थे। नया यहाँ पर न तो कोई इन्वेंशन हुआ, न ही कोई लिटरेरी डिवाइस या टर्म का क्वाइन किया गया, और न ही कोई ऐसा मूवमेंट चला था जिसके ऊपर हम कह सकें कि कुछ नया प्रोड्यूस हुआ है। तो जो फिफ्टीन सेंचुरी है उसको बैन पीरियड इन इंग्लिश बोला जाता है फ्रेंड्स। एक हमारे यहाँ पे हुई थी कोक्सटन प्रिंटिंग प्रेस, जो कि 1476 में इस्टेब्लिश्ड की गई थी फ्रेंड्स, ये हुआ था बस। अब चलते हैं हमारी एलिजाबेथन एज के ऊपर। एलिजाबेथन एज है फ्रेंड्स, उसको क्या बोला जाता है? Golden period in English literature बोला जाता है, एज ऑफ शेक्सपियर बोला जाता है और गोल्डन एज ऑफ ड्रामा बोला जाता है फ्रेंड्स। ठीक है, तो इस टाइटल से जाना जाता है एलिजाबेथन एज को। जो कि फ्रेंड्स बात कर लेते हैं टाइम पीरियड की, तो 1558 में ये एज स्टार्ट हुई थी और 1603 तक at the death of Queen Elizabeth तक ये एज रही थी। ठीक है फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं कि इसके इंपॉर्टेंट पोइट और राइटर कौन-कौन हैं। तो यहाँ पे पहला ना जो नाम आता है वो विलियम शेक्सपियर आता है फ्रेंड्स। जो विलियम शेक्सपियर है उनका बर्थ हुआ था स्ट्रेटफोर्ड अपॉन अवोन में हुआ था। कब हुआ था? ट्वेंटी सिक्स अप्रैल 1564 में इनका बर्थ हुआ था। वहीं डेथ की बात करते हैं तो 1616 में इनकी डेथ हुई थी सेम डेट पे। अब बात कर लेते हैं कि जो हमारे शेक्सपियर हैं उन्होंने 37 प्लेज लिखे थे, जबकि 154 सोनेट्स लिखी थी, ट्रेजेडी, कॉमेडी और हिस्टोरिकल प्लेज लिखे थे फ्रेंड्स। अगर हम ट्रेजेडी की बात कर लेते हैं, एच ओ के एम, ठीक है, हुक्म के नाम से इन्होंने, जो कि सीक्वेंस में मैंने आपको बताया है, एच से हेमलेट और ओ से ओथेला और के से किंग लियर, एम से Hamlet, Macbeth, sorry M Macbeth, तो एच ओ के एम हुक्म। तो इस नाम से इनकी ट्रेजेडी का सीक्वेंस है फ्रेंड्स, ये एक ट्रिक है। और फिर बात कर लेते हैं कि कॉमेडी, कॉमेडी भी इन्होंने काफ़ी ज़्यादा लिखी थी, जैसे comedy of Merchant of Venice, comedy of Error, इस तरह की जो कॉमेडी लिखी थी। हिस्टोरिकल प्ले की बात करते हैं तो Henry fourth, Henry sixth, Edward third, Edward fourth, ऐसे करके इन्होंने हिस्टोरिकल प्लेज भी लिखे हैं फ्रेंड्स। वहीं बात कर लेते हैं कि ये भी पूछा जाता है कि शॉर्टेस्ट प्ले ऑफ शेक्सपियर, तो कॉमेडी ऑफ एरर है वो शॉर्टेस्ट प्ले माना जाता है इनका, जबकि लॉन्गेस्ट है इनका हेमलेट, और जो टेम्पेस्ट है वो इनका लास्ट प्ले माना जाता है शेक्सपियर का। ठीक है फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। तो फ्रेंड्स कोई भी अगर आपको समझ में नहीं आता है या बाई मिस्टेक कुछ गलत पढ़ाया जाता है, मीन्स हो जाता है बाई मिस्टेक, तो आप करेक्ट कर लेना और कमेंट बॉक्स में डाल देना, मैं उसको करेक्ट कर दूंगी। फिर चलते हैं हमारे जो अदर फैक्ट हैं, जैसे फ्रेंड्स हम देखते हैं कि इनके जो शेक्सपियर हैं इनके प्लेज फर्स्ट फोलियो में अपीयर्ड हुए थे, पब्लिश हुए थे, जो कि 1623 में फर्स्ट फोलियो पब्लिश करवाया गया था फ्रेंड्स, जिसमें 36 प्ले हैं वो अपीयर्ड किए गए हैं। तो ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि शेक्सपियर के वर्क का पहला फर्स्ट फोलियो कब पब्लिश किया गया था, तो 1623 में पब्लिश किया गया था। अब चलते हैं फ्रेंड्स जो हमारे नेक्स्ट पोइट आते हैं एडमंड स्पेंसर। एडमंड स्पेंसर है, इनको पोइट्स पोइट बोला जाता है, और ये टाइटल किसने दिया था इनको, तो चार्ल्स लम्ब ने इनको ये टाइटल दिया था। वहीं बात कर लेते हैं कि एडमंड स्पेंसर है फ्रेंड्स, इन्होंने 9 लाइन एक स्टेंजा प्रोड्यूस किया था फ्रेंड्स, ठीक है, जिसको हम स्पेंसरियन स्टेंजा बोलते हैं, जिसमें जो लास्ट लाइन रहती है वो फ्रेंड्स अलेक्जेंड्राइन स्टेंजा की है, ठीक है। और बात कर लेते हैं इनके इंपॉर्टेंट वर्क की, तो देखना फ्रेंड्स इनके इंपॉर्टेंट वर्क हैं शेफर्ड्स कैलेंडर जो कि 1570 में पब्लिश किया गया था, प्रोथालमियन जो कि 1596 में, अमोर्ती जो कि फ्रेंड्स 88 हमारी सोनेट्स का एक कलेक्शन रहता है, लव सॉन्ग लव कलेक्शन हम इसको बोल सकते हैं। इसमें जो इन्होंने पोएम्स लिखी हैं वो इनकी बिलोड को लेकर लिखी हैं काफ़ी ज़्यादा। The Faerie Queene masterpiece work by Edmund Spenser. तो फ्रेंड्स ये फेरी क्वीन है फ्रेंड्स, इनके लिए इन्होंने 12 पोएम्स लिखने की प्लानिंग की थी, लेकिन छः ही पोइम मिलती हैं। कुछ तो कहते हैं कि फ्रेंड्स इनके हाउस में आग लगने के कारण कि इनकी पोइम्स हैं वो, इनकी जो बुक्स हैं वो जल गई होंगी। फेरी क्वीन की छः बुक थी, लेकिन फ्रेंड्स इनकी ओनली छः बुक ही मिलती हैं फ्रेंड्स, जो कि बारह बुक्स में से इनकी प्लानिंग बारह बुक की थी लिखने की, जो कि फ्रेंड्स 1589 से 1596 के बीच में पब्लिश करवाई गई थी। एस्टोफेल है वो फ्रेंड्स एक एलिजी है जो कि फिलिप सिडनी की डेथ होने पर इन्होंने राइट डाउन की थी। कब की थी? 1556 में, सॉरी 1586 में इन्होंने ये पब्लिश करवाई थी, जो कि एक एलिजी है। एलिजी क्या होती है? मॉर्निंग सॉन्ग होता है फ्रेंड्स किसी की डेथ होने पर, किसी के डिपार्चर होने पर।
आगे था हमारा फिलिप सिडनी। फिलिप सिडनी है फ्रेंड्स, उनका जो बर्थ हुआ था वो 1554 में हुआ था। वहीं अगर डेथ की बात करते हैं तो एट 1586 में इनकी डेथ हुई थी। और ये जाने जाते हैं एस्टोफिल एंड स्टेला के लिए, आर्केडिया के लिए, एंड अपोलॉजी फॉर पोइट्री जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इनका वर्क है फ्रेंड्स। पब्लिश किया गया था 1595 में पब्लिश किया गया था, जिसको फ्रेंड्स डिफेंस ऑफ पोइट्री भी कहा जाता है। Lady of May very very important, one act play रहता है फ्रेंड्स, ठीक है। यूनिवर्सिटी विट्स, अब आगे हमारा टॉपिक आता है फ्रेंड्स जो कि यूनिवर्सिटी विट्स से है, जो कि एलिजाबेथन एज में मोस्ट डोमिनेटेड हमारे पोइट राइटर माने जाते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे अगर हम बात करें तो फ्रेंड्स यूनिवर्सिटी विट्स हैं वो सात हैं, टोटल सात हैं, जिसमें टॉमस काइड है friends, Thomas Kyd, Thomas Kyd है फ्रेंड्स, वो न तो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से पढ़े हैं न ही ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से, लेकिन फिर भी इनको क्या बोला जाता है, यूनिवर्सिटी विट्स बोला जाता है बिकॉज ऑफ फ्रेंड्स इनकी इंटेलिजेंसी के कारण। क्योंकि फ्रेंड्स जो जितने भी हमारे छः जो हमारे यूनिवर्सिटी विट्स हैं वो सभी या तो पढ़े हैं कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से या ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से पढ़े हैं, ठीक है। और इनको विट होने के कारण, विट्स क्यों बोला है, विजडम के कारण, इनकी इंटेलिजेंसी के कारण। अब चलते हैं कि जॉन लिली जो कि पाइनर ऑफ पिकारेस्क्यू नॉवल माना जाता है फ्रेंड्स, एंटोनी ऑफ विट्स, इनका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वर्क है यूफियस, जिसका सब टाइटल रहता है फ्रेंड्स, तो इसके ऊपर स्टार लगा लीजिए, हंड्रेड परसेंट आने की संभावना है। एंडीमियोन, एंडीमियोन भी इनका एक वर्क रहता है फ्रेंड्स जो कि 1594 में पब्लिश करवाया गया था। The women in the moon, ये भी इनका अलग से एक वर्क है। आगे चलते हैं टॉमस मोर के ऊपर, टॉमस नेस के ऊपर। टॉमस नेस है फ्रेंड्स, इनकी अगर हम बात करें तो इनका बर्थ हुआ था 1567 में इनका बर्थ हुआ था, वहीं डेथ हुई थी फिफ्टीन सॉरी 1601 में इनकी डेथ हुई थी। इनका जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वर्क है वो है दी अनफॉर्चुनेट ट्रैवलर, जो कि एक नोवेल है जिसका सब टाइटल है लाइफ ऑफ जैक विल्सन, जो कि इसका सब टाइटल है, इसको करेक्ट कर लेना भाई। आगे चलेंगे टॉमस लॉज। टॉमस लॉज है उनको, उन्होंने रोजालिंडे लिखा था, जिसके ऊपर शेक्सपियर ने अपना एज यू लाइक इट लिखा था, ठीक है फ्रेंड्स। और इस तरह से जो शेक्सपियर है उन्होंने यूनिवर्सिटी विट्स हैं उनके वर्क की काफ़ी ज़्यादा कॉपीज़ की हैं, इमिटेशन की है, उनको अपना सोर्स बनाया है। तो इसी कारण जो रॉबर्ट ग्रीन है उन्होंने इसको क्या बोला है, अब स्टार्ट करो बोला है शेक्सपियर को, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे अगर हम बात करें तो वांट्स ऑफ सिविल वार है वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वर्क रहता है टॉमस लॉज का, ये आपको करके जाना है फ्रेंड्स। आगे चलेंगे क्रिस्टोफर मार्लो। क्रिस्टोफर मार्लो है उनको मास्टर ऑफ ट्रेजेडी बोला जाता है फ्रेंड्स, क्योंकि इन्होंने अपने जितने भी वर्क लिखे हैं वो ट्रेजेडी फॉर्म में लिखे हैं, न एक भी इन्होंने कॉमेडी नहीं लिखी है फ्रेंड्स, और जितने भी वर्क लिखे हैं वो ट्रेजेडी की फॉर्म में लिखे हैं। उनमें अगर हम बात करें तो डॉक्टर फोस्टस, एडवर्ड सेकंड। ये एडवर्ड सेकंड है ना फ्रेंड्स, इसको बड़े ध्यान से याद करना, क्योंकि फ्रेंड्स एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि which is not written by Shakespeare, तो उसमें यही दिया जाता है शेक्सपियर ने जितने भी एडवर्ड थे उनके सभी के वर्क लिखे हैं हेनरी और एडवर्ड के, लेकिन एडवर्ड सेकंड के बारे में शेक्सपियर ने कोई वर्क नहीं लिखा है और उनमें ये ऐड कर दिया जाता है, जिससे मैं आपसे पूछा जाएगा कि which is not right by, ठीक है, शेक्सपियर, रिटन बाय शेक्सपियर, तो यहाँ पे एडवर्ड सेकंड होगा हमारा। आगे चलते हैं, Jew of Malta, hero and leader completed by Chapman, ये इनका अनफिनिश्ड वर्क है फ्रेंड्स, हीरो एंड लीडर, जो कि चैपमैन के द्वारा कंप्लीट किया गया था। आगे है पैसिनेट शेफर्ड। फिर फ्रेंड्स एक इनको फ्रेज दिया गया था, इनकी जो आ, बात कर, कर लेते हैं इनकी जो पोइट्री की या लिखने की जो स्टाइल थी ब्लैंक वर्स होने के कारण, तो वो फ्रेज दिया गया था मार्लोज माइटी लाइन, जो कि बेन जॉनसन के द्वारा दिया गया था। ये आपको पता होना चाहिए और इनका लाइफ ड्यूरेशन है उसका भी आपको पता होना चाहिए। आगे चलते हैं नेक्स्ट के ऊपर, टॉमस काइड। टॉमस काइड जैसा कि को आपको बताया कि यूनिवर्सिटी में न पढ़ने के बावजूद भी इनको टॉमस यूनिवर्सिटी विट्स कहा जाता है फ्रेंड्स। और इनका इन्होंने एक तो रिवेंज ट्रेजिडी का क्वाइन किया था फ्रेंड्स, जो रिवेंज ट्रेजिडी होती है जैसे बदले खून के बदले खून, इस तरह से जो प्ले बनाए जाते हैं उनका जो फाउंडर माना जाता है वो टॉमस काइड को माना जाता है। इन्होंने स्पेनिश ट्रेजिडी लिखी है जिसमें प्ले विद इन प्ले का इन्होंने यूज़ किया है। प्ले विद इन प्ले का मतलब क्या है, जैसे कि हमारे शेक्सपियर द्वारा हेमलेट जो प्ले लिखा गया है जिसमें एक प्ले के अंदर ड्रामा को परफॉर्म किया गया है, उसी तरह प्ले के अंदर प्ले को भी परफॉर्म किया जाता है, उसको कहते हैं हम प्ले विद इन प्ले। और एक और इन्होंने एक टर्म क्वाइन की थी ब्लड एंड थंडर, जो कि ड्रामा में क्वाइन की थी। आगे चलते हैं जॉर्ज पिले। जॉर्ज पिले हैं, उनका एक वर्क रहता है most important the old wives tale, तो ये आपको करके जाना है। आगे चलते हैं टॉमस हेवुड। टॉमस हेवुड है वो चार पी के लिए जान जाते हैं, जो कि फ्रेंड्स इन्होंने एक वर्क था इनका दी फोर पीज, जो कि 1520 में पब्लिश करवाया गया था। एक और वर्क है a woman killed with kindness, very very important work रहता है टॉमस हेवुड का। आगे चलेंगे रॉबर्ट बर्टन। रॉबर्ट बर्टन है फ्रेंड्स, उनकी अगर हम बात करें तो इन्हों इनका एक वर्क था दी एनाटॉमी ऑफ मेलंकली, जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वर्क माना जाता है english literature में फ्रेंड्स, ये करना आपको। विलियम डम्बर, जो कि 1460 में इनका बर्थ हुआ था और 1530 में इनकी डेथ हुई थी, जो कि एक स्कॉटिश पोइट है हमारे। Dance of the seven deadly sins, इसी के कारण मैंने इनको यहाँ पे इंक्लूड किया है। आगे चलते हैं टिंडले विलियम। टिंडले विलियम है वो फ्रेंड्स, उनकी बात करें तो न्यू टेस्टामेंट, ये फ्रेंड्स बाइबल के ऊपर ये लिखा गया एक वर्क है, इसमें जो थीम ली गई है वो बाइबल से ली गई है फ्रेंड्स, तो ये न्यू टेस्टामेंट के लिए जाने जाते हैं टिंडले। ठीक है फ्रेंड्स, आगे देखो इस साइड रॉबर्ट ग्रीन है फ्रेंड्स, उन, उनका एक वर्क था पेंडेस्टो, और जिसको विलियम शेक्सपियर ने ए विंटर्स टेल के लिए सोर्स बनाया था फ्रेंड्स। ठीक है, तो ये मैंने यहाँ पे क्यों लिखा, ताकि कई बार पूछ लिया जाता है कि source for Shakespeare's play Winter's Tale, तो वो होगा पेंडेस्टो।
अब आगे चलते हैं जॉन स्टील। जॉन स्टील का एक वर्क रहता है ग्रामर गर्टन्स नीडल, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वर्क है, ये पूछा जाता है कई बार। रॉबर्ट ग्रीन, रॉबर्ट ग्रीन का अभी अभी आपको बताया पेंडेस्टो और ओरलैंडो फ्यूरियसो, ठीक है फ्रेंड्स, ये वर्क है। अब चलते हैं हमारे जो थर्ड एज आती है फ्रेंड्स, रेस्टोरेशन, जिसमें कई सारी हमारी एजेज आती हैं, जिसमें कवेलियर, जकोबियन और हमारे आते हैं कॉमनवेल्थ आता है, ठीक है। तो इस तरह से इसमें तीन चार एजेज इंक्लूड की जाती हैं। जकोबियन आता है, फिर कवेलियर आता है, फिर कॉमनवेल्थ आता है। और जो हमारे किंग आए थे वैसे वैसे एज का नाम भी गिरता गया और बड़ा अगर टाइटल दिया गया है वो इस एज को रेस्टोरेशन दिया है। रेस्टोरेशन जो पीरियड था फ्रेंड्स, उसमें जो वर्क लिखे गए उनकी जो थीम होती थी फ्रेंड्स वो हिपोक्रेसी वगैरह लिखी गई। जो सोसाइटी थी उसमें उस टाइम के जो आडंबर चले हुए थे, जो आर्टिफिशियलिटी थी, जो लोगों के बीच में जो जैसे उस टाइम पे सोसाइटी थी उसी तरह के वर्क हैं वो लिखे गए थे, ठीक है फ्रेंड्स। अब बात कर लेते हैं कि ये जो एज थी सेवनटीन हंड्रेड की एज थी और इस एज में जो हमारे मिल्टन है, इस नाम से भी इस एज को जाना जाता है, एज ऑफ मिल्टन के नाम से भी जाना जाता है फ्रेंड्स, एज ऑफ ड्राइडन के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अब चलते हैं यहाँ के और भी जो फैक्ट वगैरह हैं और इम्पोर्टेंट राइटर हैं उनके बारे में। तो हमारा जो पहला राइटर आता है वो आता है जॉन ड्राइडन। तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं जॉन ड्राइडन को। जॉन ड्राइडन का जो बर्थ हुआ था 1631 में हुआ था, जबकि डेथ हुई थी 1700 में। पूछ ली जाती है कई बार डेथ और जन्म भी। तो फ्रेंड्स जॉन ड्राइडन को क्या बोला जाता है? फादर ऑफ क्रिटिसिज्म बोला जाता है, फादर ऑफ मॉडर्न क्रिटिसिज्म बोला जाता है, मास्टर ऑफ हीरोइक कैपलेट बोला जाता है फ्रेंड्स। और इनको first official poet laureate appoint किया गया था फ्रेंड्स। तो यह क्वेश्चन पूछा जाएगा who is the first official poet laureate, तो यहाँ पे हमारा आंसर हो रहेगा जॉन ड्राइडन। और अगर आपसे पूछा जाता है कि who is first poet laureate, तो वो आएगा हमारा बेन जॉनसन। तो हमारे जो डॉक्टर जॉन ड्राइडन थे फ्रेंड्स, इनको सोलह सौ अड़सठ में क्या बनाया गया था, पोइट लॉरिएट बनाया था और सोलह सौ नवासी तक रहे थे, फिर इनके बाद शेडवेल आ गए थे फ्रेंड्स, ठीक है। तो हम बात कर लेते हैं आगे इनके वर्क की। तो इनका जो इंपॉर्टेंट वर्क रहता है वो क्या रहता है, ऑस्ट्रिया रिडक्स जो इनका वर्क है फ्रेंड्स, एक पोइट्री के फॉर्म में लिखा गया एक वर्क है। फिर उसके बाद एब्सलम और एकिटोफिल आता है जो कि इनका एलिगरिकल वर्क है फ्रेंड्स, ठीक है फ्रेंड्स। एलिगरिकल वर्क क्या होता है ये आप कमेंट बॉक्स में बताना क्या होता है। फिर आता है इनका दी मेडल, मैक फ्लेक्नो और अलेक्जेंडर फिस्ट, ये इनके पोइट्री वर्क हैं फ्रेंड्स और सटायरिकल फॉर्म में लिखे गए हैं। फिर बात कर लेते हैं कि फ्रेंड्स डॉक्टर जॉनसन ने इनको क्या कहा था, जो Dryden found English poetry as bricks and left it it as marble, कि कहता है कि जो जॉन ड्राइडन थे इन्होंने लैंग्वेज को एक ईंटों के रूप में पाया था, जबकि इन्होंने किसको क्या बना दिया, मार्बल बना दिया, ये बहुत ज़्यादा मूल्यवान बना दिया। अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स इनका एक वर्क था एसे ऑन ड्रामेटिक पोइसी, जो कि फ्रेंड्स 1668 में लिखा गया था। तो ये इनका लॉन्गेस्ट वर्क माना जाता है, क्रिटिकल वर्क है फ्रेंड्स। इसमें इन्होंने एसे हैं उनके बारे में बताया है, ठीक है। और फ्रेंड्स बात कर लेते हैं कि जॉन ड्राइडन है, इन्होंने काफ़ी ज़्यादा राजनीति में बहुत ज़्यादा भाग लिया था। पहले ये चार्ल्स सेकंड के फॉलोवर थे, फिर उसके बाद ये जो क्रोमवेल थे उसके भी फॉलोवर बन गए थे। तो ऐसे इन्होंने अपना धर्म भी चेंज किया था। ठीक है, आगे इनके ड्रामा की बात करते हैं तो ड्रामा में ऑल फॉर लव जो कि 1677 में पब्लिश करवाया गया, एक ब्लैंक वर्स में, ब्लैंक वर्स में पब्लिश्ड एक ट्रेजेडी है फ्रेंड्स। ठीक है, द वाइल्ड गैलेंट है वो 1663 में पब्लिश करवाया गया एक ड्रामा है। टायनिक लव एक ट्रेजेडी है। द इंडियन एम्परर ये भी हमारा क्या रहता है, एक ड्रामा रहता है। औरंगजेब एक और ड्रामा रहता है। द राइवल लेडीज ये भी एक ट्रेजेडी है जो कि 1663 से फोर, सिक्सटीन फोर में पब्लिश करवाई गई थी। अब बात कर लेते हैं कि फ्रेंड्स आगे जो हमारा नेक्स्ट राइटर रहता है जॉन मिल्टन। जॉन मिल्टन है वो one of most important poet माने जाते हैं english literature में और इनको एक क्रेडिट जाता है फ्रेंड्स एपिक पोइट्री लिखने का। और इनका जो एपिक रहता है पैराडाइज लॉस्ट, उसको इंग्लैंड का नेशनल एपिक माना जाता है फ्रेंड्स। जैसे हमारा हमारा जो महाभारत रामायण है वैसे ही इंग्लैंड का भी जो एपिक माना जाता है वो है पैराडाइज लॉस्ट। और इनकी आपको डेट ज़रूर याद करनी है, Paradise Lost, Paradise Ruin, Samson Agonistes. ठीक है, अब पोइट्री की बात करते हैं तो फ्रेंड्स इन्होंने Comus, Ode on the Morning of Christ Nativity, Allegro और आर्केडस, लिसिडास, इन इन्होंने जो वर्क लिखे थे फ्रेंड्स वो मास्क की फॉर्म में भी लिखे थे। और एक और इनका बहुत इंपॉर्टेंट वर्क रहता है एरियोपेटिगिटा, जो कि फ्रेंड्स प्रेस की स्वतंत्रता को लेकर लिखा गया था कि किसी भी मनुष्य को कहीं भी जाकर प्रेस स्पीच देने की पूरी स्वतंत्रता होनी चाहिए। इस तरह से इन्होंने वर्क लिखा था। आगे चलते हैं नेक्स्ट के ऊपर। ट्वेंटी फोर नंबर का हमारा पोइट राइटर रहता है friends William Wycherley. William William Wycherley है वो जाने जाते हैं द कंट्री वाइफ। ये फ्रेंड्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट इनकी कॉमेडी वर्क है फ्रेंड्स, जो कि वेल नोन english literature में माना जाता है। आगे है इनका लव इन वुड, जो कि 1671 में लिखा गया एक कॉमेडी वर्क है फ्रेंड्स। आगे आता है हमारा विलियम कोंगरी। विलियम कोंगरी है वो फ्रेंड्स जाने जाते हैं कॉमेडी ऑफ मैनर। इन्होंने एक टर्म क्वाइन की थी, मीन्स इन्होंने अपने वर्क लिखे थे वो कॉमेडी ऑफ मैनर की फॉर्म में लिखे थे। उनमें अगर हम बात करें तो ओल्ड बैचलर है, द डबल डीलर है, All for Love, the Mourning Bride, with the Way of the World most important माना जाता है friends, the Way of the World जो कि 1700 में पब्लिश किया गया एक वर्क है और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट राइटर पोइट माने जाते हैं, राइटर माने जाते हैं फ्रेंड्स विलियम विकरले। आगे विलियम कोंग्रीव, ठीक है friends William Congreve. Ben Jonson, Ben Jonson है जैसा कि आप जानते हो इनको फर्स्ट पोइट लोरिएट माना जाता है फ्रेंड्स। और इन्होंने जो टर्म क्वाइन की थी या इन्होंने कॉमेडी लिखी थी वो कॉमेडी ऑफ ह्यूमर लिखी थी फ्रेंड्स। और इनका एक वर्क था Every Man in His Humour, जो कि एक सटायरिकल वर्क था जिसमें फ्रेंड्स हमारे विलियम शेक्सपियर ने परफॉर्म किया था। और इन्होंने इनका जो दूसरा सटायरिकल वर्क है वो है दी पोस्टार। कॉमेडीज़ की अगर हम बात करते हैं तो वोल्पोन जिसका सब टाइटल है या अदर टाइटल है दी फॉक्स, और दूसरा जो कॉमेडी है वो है दी एल्केमिस्ट जो कि हमारे एमए के सिलेबस में लगी हुई थी। इपिकोन और the silent women very very important work है फ्रेंड्स, स्टार लगा लो बेन जॉनसन के ऊपर। आगे चलते हैं ट्रेजिडी सिजेनिस और कैटलाइन, ठीक है, ये आपको करना है। और मैं इसकी पीडीएफ भी डाल दूंगी फ्रेंड्स, जो हमारा टेलीग्राम चैनल है वहाँ से आप पीडीएफ पर भी देख पाओगे और रीडिंग भी ले लेना अच्छी तरह से। अब चलते हैं नेक्स्ट के ऊपर फ्रेंड्स, देखना जॉन डन। जॉन डन है फ्रेंड्स, वो एक मेटाफिजिकल पोइट माने जाते हैं। जबकि फ्रेंड्स ये आता है आपके पास कि मेटाफिजिकल पोइट्री ये टर्म किसने दी थी, तो हमारा आंसर जाएगा डॉक्टर जॉनसन। जबकि मेटाफिजिकल वर्ड है उसको किसने क्वाइन किया था, तो वो आएगा हमारा जॉन ड्राइडन। और मेटाफिजिकल स्कूल ऑफ पोइट्री है इसका फाउंडेशन किसने किया था, तो हमारे जॉन डन ने इसका फाउंडेशन किया था। वैलिडिक्शन फॉरबिडिंग, फॉरबिडिंग मॉर्निंग ये हमारे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पोइट्री है फ्रेंड्स जॉन डन की। जॉन डन है उन्होंने फ्रेंड्स काफ़ी सीरियस मैटर के ऊपर अपनी पोइट्री लिखी है। इन, इन ये जो पोइट माने जाते हैं वो ब्यूटी के पोइट माने जाते हैं, ठीक है। डिवोशन, कैननाइजेशन और the good morrow, death be not proud, very very important. Biography written by Isaac Wilson, ठीक है। इनकी जो बायोग्राफी है वो किसने लिखी है, इजाक विल्सन ने इनकी बायोग्राफी लिखी है। आगे चलते हैं सैमुअल बटलर। सैमुअल बटलर है फ्रेंड्स, इन्होंने हुडी ब्रास लिखा था जो कि थ्री पार्ट में लिखा गया एक वर्क है। मीन्स इन्होंने ऐसे करके लिखा था सोलह सौ तिरसठ में, ऐसे चौंसठ में, ऐसे करके तीन बार इन्होंने ये वर्क लिखा था जो कि एक मोक एपी हीरोइक माना जाता है, ठीक है। आगे चलते हैं जॉर्ज हर्बर्ट जो कि हमारे मेटाफिजिकल पोइट माने जाते हैं और इनके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्क है उनमें बात कर लेते हैं दी टेम्पल जो कि सिक्सटीन थर्टी सिक्स में लिखे थे, और the priest to the temple, a priest to the temple, the collar, Easter wings, very very important. His biography is written by Isaac Walton के द्वारा इनकी क्या लिखी गई थी, बायोग्राफी लिखी गई थी। और जो वाइट डेविल है फ्रेंड्स वो जॉन वेबस्टर के द्वारा लिखे गए एक वर्क है, ठीक है। Sir George Etherege, sir George Etherege हैं, उनका बर्थ हुआ था सिक्सटीन थर्टी फाइव और डेथ हुई थी नाइन्टी वन में इनकी डेथ हुई थी। लव इन टब और कॉमिकल रिवेंज है फ्रेंड्स वो इनके द्वारा लिखी गई एक वर्क है। See if she if would, if she would, if she could, ये इस तरह का इनका वर्क था फ्रेंड्स जो कि जॉन जॉर्ज इथरजे के द्वारा लिखा गया है। आगे चलते हैं जॉन वेनबर्ग। जॉन वेनबर्ग है, सर जॉन वेनबर्ग है फ्रेंड्स, उनका वर्क है वो है प्रोवोक्ड वाइफ जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्क माना जाता है फ्रेंड्स, ये आपको करके जाना है। आगे चलेंगे सैमुअल डैनियल। सैमुअल डैनियल का जो वर्क रहता है वो है दी सिविल वार्स जो कि जो वार ऑफ रोजेज था, जो वाइट हाउस और रेड हाउस के बीच में जो वार चली थी, सिविल वॉर चली थी विद विदाउट ब्लड की, उसके बारे में इन्होंने लिखा है इंग्लैंड की जो पॉलिटिकल से रिलेटेड एक वर्क रहता है ये फ्रेंड्स। आगे चलेंगे फ्रांसिस बेकन। फ्रांसिस बेकन को फादर ऑफ एसेस्ट माना जाता है friends, sorry father of essays माना जाता है, फादर ऑफ इंग्लिश एसे माना जाता है, जबकि जो चार्ल्स लैम्ब है उनको प्रिंस ऑफ इंग्लिश एसेस्ट माना जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। तो फ्रेंड्स इनके जो वर्क हैं वो क्या है, नोवियम ऑर्गेनियम और advancement of advancement of learning, the new new Atlantis, इनके वर्क हैं फ्रेंड्स। आगे चलते हैं, ये फ्रेंड्स आपका क्विक रिवीजन है जिससे आपको आपका जो रिवीजन है ओवरऑल literature का वो आप अच्छी से अच्छी तरह का कर पाओगे एक से डेढ़ घंटे में ही। आगे फ्रेंड्स हमारा रॉबर्ट बर्टन, जिनका इंपॉर्टेंट वर्क है the anatomy of melancholy, very very important ये वर्क माना जाता है फ्रेंड्स, इसको आपको ध्यान में रखना है, जो कि 1621 में पब्लिश करवाया गया था। आगे चलेंगे टॉमस होब्स। टॉमस होब्स हैं, उनका वर्क है लेवियाथान, ये वर्क काफ़ी बार पूछा जाता है फ्रेंड्स। आगे है जर्मी टेलर, जो कि the liberty of professing holy lying और होली डाइंग लिखा गया था जेरमी टेलर के द्वारा फ्रेंड्स, ठीक है। आगे चलेंगे एडवर्ड हाइडी। एडवर्ड हाइडी हैं फ्रेंड्स, उन्होंने लिखा था the history of the rebellion civil war in England, ये दो वर्क लिखे थे। अब आगे चलेंगे नेक्स्ट के ऊपर फ्रेंड्स, ये माइनर हमारे पोइट राइटर रहते हैं फ्रेंड्स, फ्रेंड्स जो कि हमारी रेस्टोरेशन एज से बिलोंग करते हैं। आगे आता है जॉन बनियान। जॉन बनियान का very important, very very important work माना जाता है फ्रेंड्स द पिलग्रिम्स प्रोग्रेस। कहा जाता है कि जॉन बनियान है फ्रेंड्स, वो काफ़ी ज़्यादा हम कह सकते हैं कि लोअर क्लास से रिलेट करते हैं और इनको किसी बात को लेकर इनको जेल में डाल दिया गया था फ्रेंड्स। वहीं पे इनके दिमाग में ये आइडिया आया था पिलग्रिम्स प्रोग्रेस लिखने का, तो वहाँ पे इन्होंने स्टार्ट किया था। बाकी इन्होंने जेल से बाहर आने के बाद इन्होंने अपने वर्क को पब्लिश करवाया था। आगे चलते हैं grace abounding the holy war, ठीक है। आगे चलते हैं सैमुअल पेपे। सैमुअल पेपे जाने जाते हैं डायरी के लिए फ्रेंड्स, ये आपको याद रखना है। और इनकी बायोग्राफी थी वो किसके द्वारा लिखी गई थी, जॉन एवलिन के द्वारा लिखी गई थी इनकी बायोग्राफी। आगे चलते हैं नेक्स्ट के ऊपर, Nathaniel Lee the rival queens इनके द्वारा लिखी गई है, नथानियल ली के द्वारा। टॉमस हेवुड, टॉमस हेवुड हैं फ्रेंड्स, वो जाने जाते हैं woman killed with kindness, very very important है। और ये चार इनकी ट्रेजेडी, सॉरी ये चार इनके वर्क रहते हैं, the golden age, the silver age, bronze age और आयरन एज। इनको कई बार सीक्वेंस में पूछ लिया जाता है फ्रेंड्स, तो इनको भी आपको ध्यान में रखना है कि क्या हम आपको पूछ ली जाए तो आपके दिमाग में उस टाइम पे आ जाए। अब चलते हैं हमारी फोर्थ एज के ऊपर, जो कि हमारी नियो क्लासिकल एज है फ्रेंड्स। फोर्थ एज कौन सी है, नियो क्लासिकल आपकी एज है। तो फ्रेंड्स इसकी अगर हम बात करते हैं तो लीडिंग राइटर्स ये कौन कौन से थे इस एज में? Alexander Pope, Sweets, Swifts, Addison, Steele. तो फ्रेंड्स नियो क्लासिकल जैसा कि टर्म दी गई है इस एज को, उसका मीनिंग क्या है? इसमें जो literature लिखा गया था वो कॉम्बिनेशन था न्यू आइडियाज़ का और हमारे क्लासिकल वर्क का। जो भी हमारे होमर वगैरह हुए थे, जो क्लासिकल पोइट्री हुए थे, अरिस्टोटल, पेट्रार्क, तो कुछ वर्क तो वहाँ से उठाए गए, कुछ थीम तो, और कुछ थीम हमारी न्यू जनरेशन थी इस टाइम की, एटीन सेंचुरी की, तो इससे लिए गए थे। और इन दोनों को मिलाकर नया वर्क लिखा गया था जिसको क्या कहा गया, नियो क्लासिकल वर्क लिखा गया, उसको कहा गया था। तो फ्रेंड्स हम देखते हैं कि ये जो नियो क्लासिकल टर्म है वो उन पोइट्स राइटर के लिए थी जिन्होंने कॉम्बिनेशन में अपने वर्क लिखे हैं, ठीक है। बाकी इसको क्या बोला जाता है, एज ऑफ क्वीन एनी बोला जाता है, वेस्टर्न एज बोला जाता है, ठीक है। आगे फ्रेंड्स यहाँ पे गोल्ड स्मिथ थे, उन्होंने इस ऑगस्टन एज का पहली बार यूज किया था इस एटीन सेंचुरी के लिए कि एटीन सेंचुरी को हम ऑगस्टन एज भी कह सकते हैं। फिर हमारा यहाँ पे आता है और मैथ्यू अर्नोल्ड आता है फ्रेंड्स, जिसने ये क्या कहा था, the age of prose and reason, की जो एटीन सेंचुरी वाली हमारी जो एज है उसको हम कह सकते हैं age of prose and reason. यहाँ पे जो वर्क हुए थे ज़्यादातर पोइट प्रोज फॉर्म में हुए थे और यहाँ पे वर्क लिखे थे वो रीजनेबल वर्क लिखे गए थे। फिर फ्रेंड्स हमारा जो सेंटेसबरी है उन्होंने क्या कहा था, द पीस ऑफ ऑगस्टन्स, ये इस एज को ये नाम दिया था फ्रेंड्स, ये फ्रेज इसके लिए यूज किया था। अब चलते हैं इसके जो अदर की फैक्ट है उसके लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो एज थी उसको लिटरेरी तौर पर भी दो पार्ट्स में डिवाइड किया था। जबकि हम बात कर लेते हैं कि जो पहला पार्ट था फ्रेंड्स, पहली हाफ जो एटीन सेंचुरी थी उसके लिए, क्योंकि यहाँ पे जो वर्क होते थे फ्रेंड्स वो प्रोज फॉर्म में हुए थे और रिलीजन के ऊपर हुए थे, रिलीजन के ऊपर हुए थे। राइज ऑफ नॉवेल्स, यहाँ पे नॉवेल्स थे वो पहली बार लिखने शुरू किए गए थे और सोशल एसे जो एसे लिखे गए वो सोशल थीम को लेकर लिखे गए थे। फिर जो दूसरा पार्ट रहता है एटीन सेंचुरी का वो है लव फॉर नेचर, यहाँ नेचर के लिए वर्क लिखे गए फ्रेंड्स, जो हमारे जैसे आगे जो हमारे पोइट आए थे उनके द्वारा, और रिवाइवल ऑफ मिडल एज, ठीक है। और फिर से जो मिडल एज थी जो कि हमारे चौसर के टाइम की जो एज थी उसका फिर से रिवाइवल मीन्स उसी तरह के जो वर्क होने स्टार्ट हो गए थे। तो फ्रेंड्स जैसा कि हमें पता है कि जो हमारी वेस्टर्न एज है उसको हम टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, एज ऑफ पोप और एज ऑफ जॉनसन के नाम से भी जानते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ हम देखते हैं कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट अर्ली एटीन सेंचुरी के पोइट हैं। तो N Alexander Pope, Matthew Arnold, John Gray, Samuel Johnson, Edward Young, ये हमारे most important early eighteen century के पोइट हैं। फिर बात कर लेते हैं कि मेन प्री रोमांटिक पोइट्स। अब हम देखते हैं कि फ्रेंड्स जो हमारी रोमांटिक एज आई थी उससे पहले भी जो हमारे पोइट्स आए थे उन्होंने अपना literature नेचर के ऊपर लिखना शुरू कर दिया था फ्रेंड्स। तो उनमें कौन कौन से आते हैं, John Gray, Thomas Thomson, Oliver Goldsmith, William Cowper, Robert Burns, William Blake और जो जॉर्ज ग्रेबल, ठीक है। ये हमारे अर्ली या हम कह सकते हैं प्री रोमांटिक पोइट्स इनको हम कह सकते हैं।
फिर आता हमारा मेन पीरियोडिकल एसेज। यहाँ पे क्या लिखा गया था, जो पीरियोडिकल एसेज हैं वो भी लिखे गए थे। किसके द्वारा लिखे गए थे? स्टीले एंड एडिसन के द्वारा लिखे गए थे। इन्होंने जर्नल पब्लिश करवाए थे फ्रेंड्स, जो कि टेटलर था और स्पेक्टेटर था। इनमें इन्होंने काफ़ी सारे एसेज पब्लिश करवाए थे। फिर आता हमारा सैमुअल जॉनसन। सैमुअल जॉनसन थे, उन्होंने रैम्बलर जर्नल था, जर्नल था उसको पब्लिश करवाया था और इडलर को, ठीक है, कब करवाया था ये डेट यहाँ पे दी गई है। फिर आता हमारा ओलिवर गोल्डस्मिथ, जिन्होंने बी, जो कि ओनली एट मंथ ही चला था, बी नाम का एक जर्नल चलाया था। कब चलाया था फ्रेंड्स? पब्लिश करवाया था 1759 में, पहली बार इन्होंने पब्लिश करवाया था। अब बात कर लेते हैं कि फ्रेंड्स हमारा जो 41 नंबर का हमारा पोइट रहता है अलेक्जेंडर पोप। अलेक्जेंडर पोप के नाम से ही एज को जाना जाता है एज ऑफ पोप, जो कि हमारी कब की एज है, अर्ली एटीन सेंचुरी मानी जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, और इनके जो इम्पोर्टेंट वर्क है उनसे पहले बात कर लेते हैं कि जो पोप हैं वो स्टायरिकल लैंग्वेज के लिए जाने जाते हैं। हीरोइक कैपलेट का इन्होंने काफ़ी ज़्यादा यूज किया है। ठीक है फ्रेंड्स, और इन्होंने जो अपने वर्क लिखे थे उनमें सबसे ज़्यादा मेन फेमस जो वर्क माना जाता है वो माना जाता है the rape of the lock. और बात कर लेते हैं इनके सारे वर्क की, तो यहाँ यहाँ पे रहेगा हमारा पास्ट ट्वेल्व, जो कि फोर पोएम्स का एक कलेक्शन रहता है। एसेज ऑन क्रिटिसिज्म, क्रिटिसिज्म को लेकर इन्होंने जो एसेज हैं उनके ऊपर क्रिटिसाइज किया था, क्रिटिकल अपने व्यूज दिए थे friends. The rape of the lock जो कि 1712 से लेकर 14 तक पब्लिश करवाया गया था, लिखा गया था। Translation of Homer ID Iliad Odyssey, ये फ्रेंड्स ट्रांसलेटर माने जाते हैं जो कि अलेक्जेंडर पोप। इन्होंने जो हमारे क्लासिकल वर्क थे उनका क्या इंग्लिश में ट्रांसलेशन किया था। The Dunciad and an essay on man, ये भी इनका मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्क माना जाता है फ्रेंड्स। आगे आता है Dunciad an essay on man, जो कि फ्रेंड्स 1733 के बीच में इन्होंने पब्लिश करवाया था। An epistle to doctor Arbuthnot, ये फ्रेंड्स एन एपिस्टल होता है, ये क्या होता है, ये एक लेटर की फॉर्म में वर्क होता है फ्रेंड्स। इसमें हम क्या करते हैं, जैसे हम लेटर लिखते हैं ना किसी को, वैसे ही हम एपिस्टल लिखते हैं। उसमें हम आगे वाले को क्या करते हैं, एड्रेस करते हैं और फिर लेटर की फॉर्म में अपना वर्क लिखते हैं। जो मटेरियल डाला जाता है, जो बातें होती हैं वो लिखी जाती है। फिर आता है फ्रेंड्स देखना एक बार इमिटेशन ऑफ होरेस, इन्होंने होरेस की क्या की है, इमिटेशन की है। अब आता हमारा age of Johnson. Doctor Johnson है, उनका लाइफ शेड्यूल है उसको एज ऑफ जॉनसन के नाम से भी जाना जाता है फ्रेंड्स। इनके जो इंपॉर्टेंट वर्क है उनमें बात कर लेते हैं तो फ्रेंड्स वो है एक dictionary of the English language. First ऐसी ऑथोराइज्ड डिक्शनरी थी, उससे पहले कोई भी ऐसी डिक्शनरी नहीं आई थी जिसको हम ये कह सके कि ऑफिशियल ऑथोराइज्ड डिक्शनरी, ठीक है, जो कि 1755 में पब्लिश करवाई गई थी फ्रेंड्स। फिर कहते हैं कि फ्रेंड्स इन्होंने एक जर्नल भी चलाया था जिसका नाम था दी एडलर, जो कि 1747 में चलाया था। फिर आता है इनका important work the vanity of human wishes, very very important work रहता है फ्रेंड्स।
ठीक है, फिर आगे चलते हैं the lives of the poets जो कि 1779 से 81 के बीच में लिखा गया था। इसमें फ्रेंड्स इन्होंने बावन पोइट्स हैं उनकी क्या लिखी थी फ्रेंड्स, बायोग्राफी लिखी थी, जो 52 पोइट्स की बायोग्राफी लिखी थी, जिनमें John Milton, Spenser, Dryden, Hazlitt, sorry Herbert, Cowley, इनकी लिखी थी फ्रेंड्स इन्होंने बायोग्राफी। और आगे चलते हैं दी रैम्बलर इनका एक जर्नल है जो कि एसेज फॉर्म में ये पब्लिश करवाते थे। एडलर जो कि 1758 से 60 तक चला था। एक आता है इनका एक और इम्पोर्टेंट वर्क प्रीफेस टू शेक्सपियर। इसमें इन्होंने शेक्सपियर की स्टाइल के बारे में, शेक्सपियर ने जो अपने वर्क लिखे थे उनके बारे में क्रिटिकल व्यूज रखे फ्रेंड्स। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। वहीं बात करते हैं कि डॉक्टर जॉनसन की जो बायोग्राफी है वो किसने लिखी है, तो बोसवेल ने डॉक्टर जॉनसन की क्या लिखी है, बायोग्राफी लिखी है। अब आता है हमारा विलियम ब्लैक। विलियम ब्लैक है फ्रेंड्स, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट माने जाते हैं। इन्होंने जो अपने वर्क लिखे थे फ्रेंड्स वो हमारे इंग्लैंड है, लंदन है, उसकी सोसाइटी को लेकर अपने वर्क लिखे हैं, जिनमें पहला वर्क अगर हम बात करते हैं तो songs of experience, songs of innocence, इसमें इन्होंने कई सारी पोइम्स लिखी हैं फ्रेंड्स, जो लंदन की फोर्थ क्लास या हम कह सकते हैं कि लोअर क्लास जो सोसाइटी है उसको लेकर लिखी है। फिर बात कर लेते हैं द टाइगर, जो कि टेंथ क्लास की एनसीईआरटी में लगी हुई एक पोइम है फ्रेंड्स। पोइटिकल स्केचेज इन्होंने काफ़ी ज़्यादा लिखे हैं जो कि 1783 में पब्लिश किए थे। आगे चलते हैं रॉबर्ट बर्न्स। रॉबर्ट बर्न्स की बात करते हैं तो एक स्कॉटिश पोइम है my love is like a red red rose. यहाँ पे फ्रेंड्स ये वर्क है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसी वर्क में friends two figure of speech use किए गए हैं। आप कमेंट बॉक्स में बताना कि कौन कौन से फिगर ऑफ स्पीच इसमें यूज किए गए हैं। ठीक है, आगे चलते हैं टू ए माउंटेन डायरी, ये भी क्या किसके द्वारा लिखा गया वर्क है, रॉबर्ट बर्न्स के द्वारा। आगे चलेंगे गोलीवर ओलिवर गोल्डस्मिथ। ओलिवर गोल्डस्मिथ है फ्रेंड्स, उन्होंने एक वर्क लिखा था the citizen of the world, very very important है। The traveller, the deserted village, vicar of Wakefield, cease to to conquer, the good natured man. तो सारे ही इनके मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्क हैं फ्रेंड्स, आपको करके जाना है इनको। रिच स्टिले थे, इन्होंने जर्नल निकाले थे एडिसन के साथ मिलकर। तो फ्रेंड्स और भी इनके बहुत सारे इंपॉर्टेंट वर्क रहते हैं, जिनमें टेंडर हस्बैंड है वो बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, द लाइंग लवर है वो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और बात कर लेते हैं द कॉन्शियस लवर, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और Christian hero also an important work, his four comedies थी फ्रेंड्स, ये ये चारों ही फोर कॉमेडी हैं। और बात कर लेते हैं कि इन्होंने जो दी गार्जियन मैगजीन है फ्रेंड्स उसका पब्लिकेशन किया था, और the Tatler Spectator an apology for himself and his writing. तो यहाँ पे ये दो इनके जर्नल हैं फ्रेंड्स जो कि एडिसन के साथ इन्होंने निकाले थे। फिर बात कर लेते हैं कि जो रोजामंड, ये अदर इनका इंपॉर्टेंट वर्क रहता है। यहाँ पे जितने भी मैंने वर्क लिखे हैं फ्रेंड्स वो सारे के सारे प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चंस हैं, तो आपको करके जाना है इन सबको।
सैमुअल रिचर्डसन, सैमुअल रिचर्डसन है, इन्होंने पामेला जो कि एक बहुत अच्छा वर्क रहता है जो कि इनके पर्सनल एक्सपीरियंस के ऊपर बेस्ड है फ्रेंड्स। इसमें पामेला नाम की एक लड़की होती है और जो हमारी सोशल थीम होती है उसी को इसमें रखा है। आगे है हमारा क्लेरिसा जो कि अदर इंपॉर्टेंट वर्क है। आगे है डैनियल डफे, डैनियल डफे है उनका इंपॉर्टेंट वर्क माना जाता है फ्रेंड्स रॉबिन्सन क्रूसो जो कि नावल माना जाता है फ्रेंड्स, ठीक है, पहला नावल इसको हम कह सकते हैं। Moll Flanders, Roxana other important work हैं। आगे है जोसेफ एडिसन, जोसेफ एडिसन है फ्रेंड्स, उन्होंने कैटो और द टेटलर, द स्पेक्टेटर, इस तरह के ये दो तो इन्होंने ऐसे निकलवाए थे, जर्नल निकलवाए थे फ्रेंड्स, जो कि स्टीले के साथ मिलकर। देख लेना, ये भी पूछ लिया जाता है कि कौन से कितने ऐसे एडिसन के द्वारा निकाले गए थे और कितने स्टीले के द्वारा निकाले गए थे, तो आपको ये पता होना चाहिए। जो स्पेक्टेटर था वो 1711 में इशू करवाया गया था और 1714 तक चला था। आगे आता हमारा विलियम कूपर जो कि टेबल टॉक के लिए जाने जाते हैं। आगे चलेंगे, 51 नंबर का हमारा रहता है टोबियस स्मेल्टी जो कि फ्रेंड्स व्हील ऑफ नोवल माना जाते हैं फ्रेंड्स, ठीक है, ये याद रखना है, व्हील्स ऑफ नोवल में से एक है। रिचर्ड शेरिडन, रिचर्ड शेरिडन है फ्रेंड्स, वो सिविल वॉर के लिए जाने जाते हैं, सॉरी द राइवल के लिए जाने जाते हैं, द स्कूल फॉर स्कैंडल है उसके लिए जाने जाते हैं। आगे चलेंगे फ्रेंड्स, अदर हमारे इंपॉर्टेंट वर्क हैं थॉमस ग्रे के। थॉमस ग्रे की अगर हम बात करते हैं तो elegy written in a country churchyard, यहाँ पे थॉमस ग्रे ने एक एलिजी लिखी थी फ्रेंड्स जो कि कंट्री चर्च यार्ड को लिखा था। The Bard, the progress of poesy जो कि इंपॉर्टेंट वर्क माना जाता है, critical work. The fatal sisters, on the death of a favourite cat, इन्होंने एक एलिजी लिखी थी फ्रेंड्स। फिर बात कर लेते हैं कि जोनाथन स्विफ्ट की। जोनाथन स्विफ्ट हैं फ्रेंड्स, वो हमारे इंपॉर्टेंट राइटर पोइट राइटर माने जाते हैं। इनका एक वर्क था ए बैटल ऑफ बुक। इस वर्क में फ्रेंड्स इन, इन्होंने बुक थी उनके बीच में बैटल को दिखाया गया है। कुछ बुक हैं वो तो neo classical sorry classical work को इशू शो करती है और कुछ बुक ऐसी हैं जो मॉडर्न थीम को रखती हैं। तो उन्हीं बुकों के अंदर क्या दिखाया गया है, जो वॉर है उसको दिखाया गया है, बैटल को दिखाया है। A tale of tub, Gulliver's travel very very important work माना जाता है फ्रेंड्स, और जर्नल टू स्टेला ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और आयरलैंड से बिलोंग करते हैं, होरासियन स्टायर और जुवेनल स्टायर का इन्होंने यूज किया है। ये दोनों ही हमारे क्या हैं, यूनानी या हम कह सकते हैं कि हमारे क्लासिकल राइटर हैं फ्रेंड्स, ठीक है। आगे आता हमारा हेनरी फील्डिंग। हेनरी फील्डिंग जाने जाते हैं टॉम जोन्स के लिए, जिसमें इन्होंने स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस का यूज किया है। जोसेफ एंड्रू है वो भी हमारे क्या है, एक नोवेल है फ्रेंड्स, और voyage to Lisbon also an important work. Jeremy Taylor, Jeremy Taylor known as the Shakespeare of divine, ये इनके लिए जाने जाते हैं। होली लिविंग और होली डाइंग इनका वर्क रहता है।
ठीक है फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। आगे चलेंगे तो हमारी नेक्स्ट एज आती है जो कि रोमांटिक एज है। रोमांटिक एज की अगर हम बात करें तो रोमांटिक एज है वो हमारी 1798 से लेकर 17 सॉरी 1832 तक थी फ्रेंड्स वैसे तो, लेकिन इसमें यहाँ तक भी मानी जाती है। तो फ्रेंड्स ये हम नाइनटीन सेंचुरी इसको हम कह सकते हैं। और इस एज की जो स्टार्टिंग है वो हमारे विलियम वर्ड्सवर्थ का एक वर्क इशू हुआ था 1798 में, जो कि लिरिकल बैलेड था फ्रेंड्स। उसमें फ्रेंड्स 23 हमारी पोइम्स रहती हैं, जिसमें चार पोइम्स कोलरिज के द्वारा इशू करवाई गई थी और 19 पोइम्स थी वो वर्ड्सवर्थ के द्वारा पब्लिश करवाई गई थी, जिसमें पहली पोइम है वो फ्रेंड्स हमारी क्या है, द राइम्स है, और जो लास्ट पोइम है वो रहती है हमारी टिनटर्न एबी रहती है फ्रेंड्स। ठीक है, और इसी के साथ हमारा english literature में रोमांटिक पीरियड की स्टार्टिंग भी मानी जाती है। अब चलते हैं फ्रेंड्स इसकी डेफिनेशन के ऊपर। तो डेफिनेशन की बात करें तो यहाँ पे पहली जो डेफिनेशन दी गई है वो पेटर के द्वारा दी गई है, जिसमें कहा गया है कि addition of addition of strangeness of beauty, कि यहाँ पे स्ट्रेंज ब्यूटी का यूज़ किया गया है भाई इस टाइम पे जो लिटरेचर लिखा गया है उसमें। वोल्ट डेंटन ने कहा क्या कहा है, द रेनेसा ऑफ वेंडर, कि इस टाइम का जो रेनेसा था, कि पहले जो रेनेसा आया था वो तो न्यू आइडियाज़ का, न्यू लर्निंग का था, लेकिन अब जो रेनेसा था वो न्यू वेंडर का था, कि इसमें नए नए चमत्कार होने लगे थे। लोगों ने अपने वर्क थे वो नेचर के बारे में, पोइट्री के बारे में, रूरल लाइफ और जो हमारी कंट्री साइड लाइफ थी या एनिमल वर्ड्स को लेकर अपने वर्क लिखने शुरू कर दिए थे। ठीक है फ्रेंड्स, अब चलते हैं इसकी करेक्टरिस्टिक्स के ऊपर। तो करेक्टरिस्टिक्स की बात करते हैं तो फर्स्ट रहता है स्पॉन्टेनियस ओवरफ्लो पावरफुल फीलिंग, जो कि हमारी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जो मैथ्यू अर्नोल्ड के द्वारा दी गई है कोटेशन है। और इसमें क्या होता है कि फ्रेंड्स जो हमारे अंदर जो होता है उसको बिल्कुल उड़ेल के रख दिया जाए, ठीक है, फीलिंग्स ज़्यादा से ज़्यादा पोइट्री में यूज किया जाए। लव फॉर नेचर और सुपर नेचुरलिज्म का यूज किया गया है। Hellenism also an important characteristics of romantic age. और emotions and imagination, simplicity and subjectivity, ये भी इनकी क्या रही हैं, करेक्टरिस्टिक्स रही हैं। आगे चलते हैं, जो हमारा पोइट्स हैं फ्रेंड्स उनका भी डिवीजन किया गया है कि old generation, young old generation बोला गया है, जो हमारे ओल्ड एज के जो पोइट थे उनको, जो कि अब वो हमारे थर्टी टू थर्टी फाइव थे। और एक आती है फ्रेंड्स यंग जनरेशन, जिसमें हमारे बिलो थर्टी फाइव हमारे क्या थे, राइटर पोइट थे। तो उनमें बात करें तो William Wordsworth, Coleridge, Robert Southey और वॉल्टर स्कॉट। यहाँ बात करते हैं तो लॉर्ड बायरन, शेली और जॉन कीट्स हैं हमारे न्यू जनरेशन या यंग जनरेशन से रिलेट करते हैं। अब चलेंगे नेक्स्ट के ऊपर, ऑथर्स एंड एसेस्ट। जो हमारी रोमांटिक एज हुई थी इसमें कौन कौन से असिस्ट हुए हैं, तो उनमें चार्ल्स लम्ब आता है, विलियम हेजलेट आता है, टॉमस डिक्वेंसी आता है। और नोवेल नोवेलिस्ट में बात करते हैं तो sir Walter Scott, Jane Austen, Mary Edgeworth और मिस फनी बर्ने आता है इसमें। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये कुछ राइटर के नेम है। क्रिटिक्स में अगर हम बात करें तो विलियम वर्ड्सवर्थ और एस टी कोलरिज आते हैं। बात कर लेते हैं कि विलियम वर्ड्सवर्थ के इंपॉर्टेंट वर्क की। तो यहाँ पे हमारे जो विलियम वर्ड्सवर्थ हैं उनका बर्थ हुआ था 1770 में इनका बर्थ हुआ था। वहीं डेथ की बात करते हैं तो 1815 में फिफ्टी में इनका डेथ हुआ, डेथ हुई थी। और इनको क्या बोला जाता है, height, high priest of nature बोला जाता है फ्रेंड्स। लेक डिस्ट्रिक्ट पोइट माना जाता है, वो पोइट ऑफ नेचर बोला जाता है, पोइट ऑफ एनिमल माना जाता है फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, बार्ड ऑफ नेचर बोला जाता है फ्रेंड्स। इस तरह से काफ़ी ज़्यादा इनको सब टाइटल दिए गए हैं। अब बात कर लेते हैं इनके इंपॉर्टेंट वर्क की। तो लिरिकल बैलेड है फ्रेंड्स, वो थ्री एडिशन में पब्लिश करवाई गई थी। पहला जो पब्लिशन था वो आया था 1798 में आया था, दूसरा आया था 1802 में और थर्ड एडिशन आया था 1805 में इनका थर्ड एडिशन आया था। वहीं बात कर लेते हैं सेकंड वर्क की, तो वो है हमारा प्रील्यूड जो लिखा गया था 1805 में। लेकिन फ्रेंड्स ये वर्क है ये इनके आफ्टर डेथ के बाद पब्लिश करवाया था, इनकी वाइफ थी फ्रेंड्स उनके द्वारा। और ये जो इनका प्रील्यूड है ये एक ऑटोबायोग्राफिकल इनका वर्क है फ्रेंड्स। ठीक है, आगे चलते हैं ode on the imitation of immortality जो कि 1807 में पब्लिश करवाया गया एक वर्क है। फिर आता है फ्रेंड्स टिनटर्न एबी जो कि जो लिरिकल बैलेड है उसमें लास्ट पोइम मानी जाती है फ्रेंड्स। ओड टू ड्यूटी ये भी इनका मोस्ट इंपॉर्टेंट इनकी पोइट्री रहती है। फिर चलते हैं the solitary reaper, the ecclesiastical sonnet, the world is too much with us, the daffodil, the rainbow, Lucy poem, evening walk. तो सारी ही इनकी इंपॉर्टेंट जो हमारी पोइम्स रहती हैं। फिर चलते हैं हम एस टी कोलरिज के ऊपर। तो एस टी कोलरिज की बात करें, एस टी कोलरिज की, तो फ्रेंड्स इनका बर्थ हुआ था 1772 में और डेथ हुई थी 1834 में डेथ हुई थी। फ्रेंड्स थोड़ी सी बात कर लेते हैं हम विलियम वर्ड्सवर्थ की। तो विलियम वर्ड्सवर्थ 1843 में पोइट लॉरिएट अपॉइंट किए गए थे और इनकी डेथ हुई थी 1850 तक। तो उस टाइम तक ये पोइट लॉरिएट रहे थे। और इनसे पहले जो पोइट लॉरिएट थे वो रॉबर्ट साउदी थे और इनके बाद जो पोइट बने थे पोइट लॉरिएट वो बने थे अल्फ्रेड टेनिसन पोइट लॉरिएट बने थे। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ तक आई होप सो आपको क्लियर हो गया होगा। अब चलते हैं एस टी कोलरिज के ऊपर। तो यहाँ पे एस टी कोलरिज है उनको सुपर नेचुरल पोइट माना जाता है, dreamer of dreamer of dreams इनको माना जाता है फ्रेंड्स, और स्पिरिट पोइट हाँ, ब्रदर ऑफ वर्ड्सवर्थ इनको माना जाता है। अब चलते हैं इनके इंपॉर्टेंट वर्क के ऊपर, जो कि हमारा पहला वर्क रहता है इनका एंशिएंट मैरिनर, जो कि लिरिकल बैलेड में इनका पब्लिश करवाया गया एक वर्क है। क्रिस्टेबल है अदर इंपॉर्टेंट पोइट्री है इनकी। कुबला खान एक अदर इंपॉर्टेंट वर्क है friends. The devil's thought, ode to dejection, frost at midnight इनके पोइट्री वर्क हैं फ्रेंड्स। अब बात कर लेते हैं कि इनके प्रोज वर्क भी थे फ्रेंड्स, जिनमें हम बात करें तो Biographia Literaria, my literary life and opinions, table talk.
तो ये आपको करना फ्रेंड्स, एक रिवीजन ले लोगे तो आई होप सक-, होप सो कि आपको कवर हो जाएंगे। जैसे ही आप ऑप्शन देखोगे तो आपको हो सकता है याद भी आ जाए। अब चलते हैं लॉर्ड बायरन के ऊपर। लॉर्ड बायरन है, उनका बर्थ हुआ था 1788 में और डेथ हुई थी 1824 में इनकी डेथ हुई थी। प्ले की बात करते हैं तो मैनफ्रेड इनका बहुत अच्छा प्ले माना जाता है और इनको क्या कहा जाता है, चाइल्ड हेरोल्ड्स पिलग्रिम्स इनको माना जाता है और कार्ड रोमांटिक पैराडॉक्स इनको कहा जाता है। इनकी जो बायोग्राफी थी फ्रेंड्स वो टॉमस मूरे के द्वारा लिखी गई थी। और एक अदर वर्क रहता है केन दी डिफॉर्म्ड ट्रांसफोर्ड, ये भी इनका अनदर वर्क है, डॉन जॉन के लिए जाने जाते हैं फ्रेंड्स। और बाकी जो इनके वर्क हैं वो इन्होंने लिरिकल स्टेरिकल वर्क लिखे हैं फ्रेंड्स, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट के ऊपर, रॉबर्ट साउदी। रॉबर्ट साउदी हैं फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो विलियम वर्ड्सवर्थ से पहले ये पोइट लॉरिएट थे इंग्लैंड के और इनको लेक पोइट कहा जाता है। इन्होंने क्या लिखा है, life of Nelson, life of Cowper, life of Wesley इन्होंने लिखा है, ठीक है फ्रेंड्स। आगे चलते हैं। ये फ्रेंड्स जो कोलरिज के काफ़ी अच्छे मत-, मित्र माने जाते हैं रॉबर्ट साउदी। आगे चलेंगे, Walter Scott, Sir Walter Scott belong to young generation, ठीक है, जो रोमांटिक पोइट्री है उसके यंग जनरेशन से रिलेट करते हैं सर वॉल्टर स्कॉट। इनका जो फर्स्ट वर्क था वो क्या था, translation of Lenore, Minstrelsy of Scottish Border है, उसको 3 वॉल्यूम में पब्लिश करवाया था। Lady of the Lake very very important इनका वर्क रहता है। वीवरले ये भी काफ़ी अच्छा वर्क है। इवोन हो ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा इनका वर्क है, इवन हो, ठीक है। ब्लैक डवार्थ, द एंटिक्विटी और कनील वेंथ और दी पायरेट, ये भी इनके इंपॉर्टेंट वर्क है फ्रेंड्स, एक बार देख लेना, हो सकता है इनसे कोई भी आ जाए ऑप्शन में। पेसी बाइसी और शैली, पीबी शैली है फ्रेंड्स, ये हमारे इंपॉर्टेंट हमारे पोइट राइटर हैं फ्रेंड्स, जो कि ग्रेट ग्रेट लिरिकल पोइट माने जाते हैं, रिवोल्यूशनरी पोइट कहा जाता है, परफेक्ट सिंगिंग गॉड, ठीक है फ्रेंड्स। इनके जो इंपॉर्टेंट वर्क है उनमें अगर हम बात करें तो ये काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे गॉडविन से फ्रेंड्स। इंपॉर्टेंट वर्क की बात करते हैं तो Queen Mab, the revolt of Islam very very important, Alastor ये भी इंपॉर्टेंट है, सेंसी ये भी इंपॉर्टेंट है, mask of anarchy very very important, Adonais very very important जो कि एक एलिजी है जो किड्स के लिए लिखी थी। डिफेंस ऑफ पोइट्री, इसमें इन्होंने डिफेंस किया था पोइट्री का। हिम टू इंटेलेक्चुअल ब्यूटी ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट इनका वर्क रहता है फ्रेंड्स। आगे चलते हैं, the triumph of life unfinished very very important, जो अनफिनिश्ड वर्क होते हैं ना फ्रेंड्स उनको ध्यान में रखना। प्रोमफेथस अनबॉन्ड ये भी इनका इंपॉर्टेंट वर्क माना जाता है। अब आता है हमारा किट्स। जॉन किट्स ने जो पोइट्री लिखी है फ्रेंड्स वो अब अब्सोर्डिटी में लिखी है, मीन्स मेटाफिजिकल पोइट्री है फ्रेंड्स, वो लिखी है जॉन किट्स ने। जॉन किट्स है फ्रेंड्स, उनको पोइट ऑफ ब्यूटी माना जाता है, सीरियसनेस का पोइट माना जाता है फ्रेंड्स, और पोइट ऑफ ब्यूटी इनको माना ही जाता है, जैसे मैंने आपको बताया।
और इनकी इंपॉर्टेंट पोइट्री की बात करते हैं तो इंडीमियोन है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट इनकी पोइट्री रहती है। हाइपरियन ये भी एक अलग से इंपॉर्टेंट वर्क है, पोइट्री है। The Eve of Astyages very very important, Lamia ये भी, इसाबेला और the Pot of Basil, Ode to Nightingale, Ode to Grace Ode to Melancholy, Ode to Autumn. तो ये आपको करके जाना है फ्रेंड्स, जो किड्स है उनसे काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। फिर आता है हमारा जेन ऑस्टिन। जेन ऑस्टिन है फ्रेंड्स, वो अपने किसके लिए जानी जाती है? प्योर नॉवल के लिए जानी जाती है। जो नॉवल है उनमें ये क्या मानी जाती है? पाइनर मानी जाती है फ्रेंड्स जेन ऑस्टिन। इन्होंने काफ़ी थोड़े वर्क लिखे हैं वैसे तो, लेकिन सारे के सारे वर्क वर्क जितने लिखे हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट लिखे हैं, जिसमें इन्होंने जो हमारी सोसाइटी थी उसी को थीम बनाया है, जो उस टाइम की करंट जो सोसाइटी है उसी को दिखाया है अपने नॉवेल्स के थ्रू। तो उनमें बात करें तो ईमा, इनकी डेट ज़रूर याद करना भाई सबकी। तो उनमें क्या आता है? Emma, Sense and Sensibility, Pride and Prejudice, Man Mansfield Park, Persuasion, Sedium Sedition जो कि अनफिनिश्ड है, ये भी ध्यान में रखना। नॉर्थहंगर एबे, ये भी इनका बहुत ही इंपॉर्टेंट नॉवल माना जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। आगे चेक करते हैं friends Charles Lamb. Charles Lamb है उनको क्या माना जाता है? प्रिंस ऑफ असेस्ट माना जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। चार्ल्स लम्ब को क्या माना जाता है? प्रिंस ऑफ असेस्ट माना जाता है। और इन्होंने अपने वर्क थे वो इलिया के नाम से पब्लिश करवाए हैं, तो इनका जो पेन नेम है उसको हम इलिया कह सकते हैं। एसेज ऑफ इलिया के नाम से ये अपने वर्क पब्लिश करवाया करते थे। टेल्स फ्रॉम शेक्सपियर, ये इनका एक वर्क है फ्रेंड्स, ठीक है। आगे चलेंगे विलियम हैजलेट। विलियम हैजलेट हैं वह फ्रेंड्स, वो एक असिस्ट हैं और उन्होंने एक वर्क लिखा था बहुत ही फेमस, वो कि क्या है? द राउंड टेबल, ठीक है। और Table Talk, Life of Napoleon Bonaparte, ये इनके वर्क रहते हैं। डी क्वेंसी, डी क्वेंसी है राइटर ऑफ इम्पेशेंट प्रोज, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि डी क्वेंसी है ना फ्रेंड्स, उन्होंने क्या किया था, जो अपनी पोइट्री थी फ्रेंड्स, सॉरी एक मैगजीन होती थी फ्रेंड्स, उसमें कंट्रीब्यूट किया था, अपने एसेज लिखवाए थे। तो उस मैगजीन का नाम क्या था? द ब्लैक वुड्स मैगजीन और लैंड ऑन मैगजीन, ये दोनों मैगजीन का आपको नाम याद करना है। और ये इनका वर्क था Confessions of an English Opium Eater, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इनका वर्क रहता है। आगे चलेंगे, जो हमारे फिफ्थ नंबर की एज आ गई भाई, ठीक है, फिफ्थ नंबर की एज, जिसमें फ्रेंड्स विक्टोरियन एज जिसे हम कहते हैं। और विक्टोरियन जो एज थी फ्रेंड्स वो हमारी शुरू हुई थी जैसे ही हमारा रोमांटिक literature ख़त्म हुआ तो उसके बाद क्वीन विक्टोरिया इंग्लैंड के गद्दी पे आई थी, जो कि 1901 तक रही थी। तो फ्रेंड्स उसकी डेथ के साथ ही जो विक्टोरियन एज है वो भी ख़त्म हो जाती है। विक्टोरियन एज के अगर हम थीम की बात करते हैं तो जो वर्क लिखे गए फ्रेंड्स वो साइंटिफिक वर्क होने लगे थे। अब जो राइटर होते थे वो अपने वर्क लिखे थे वो साइंस के ऊपर लिखते थे, जो हमारे मोरल इथिक्स हैं उनके ऊपर लिखते थे, जो हमारी सोसाइटी थी उस टाइम पे प्रॉब्लम्स थी, उसके ऊपर अपने वर्क लिखते थे। तो यहाँ पे कंट्राडिक्शन पाया जाता है, किस किसमें पाया जाता है? रिलीजन एंड साइंस। कुछ राइटर तो ऐसे थे जो अपने वर्क साइंस के ऊपर लिखते थे, कुछ रिलीजन के ऊपर लिखते थे, मिस्ट्रिज्म एंड रिलीजन के ऊपर लिखते थे। तो इस तरह से कन्फ्लिक्ट पाया जाता है, कुछ अथिस्ट थे और कुछ थिस्ट थे। ठीक है फ्रेंड्स, अब आगे देखना, many writer influence to Charles Darwin's theory, कि बहुत ज़्यादा जो राइटर थे फ्रेंड्स वो चार्ल्स डार्विन की थ्योरी से काफ़ी ज़्यादा प्रभावित थे फ्रेंड्स। मीन्स क्या था कि उन्होंने अपने वर्क थे वो साइंटिफिकली लिखने शुरू कर दिए थे, अपने वर्क थे उनको पॉलिटिकल और लॉजिकल बेस पे भी लिखने शुरू कर रहे थे। और इस टाइम पे फ्रेंड्स विक्टोरियन सेंचुरी में ही, विक्टोरियन जो एज थी उसी टाइम पे एक ऑक्सफोर्ड मूवमेंट चला था फ्रेंड्स, जो कि चर्च को लेकर था। ये जो ऑक्सफोर्ड मूवमेंट था वो एक रिलीजियस मूवमेंट था जिसमें friends John Henry, John Keble, Newman जैसे राइटर शामिल थे जिन्होंने चर्च का काफ़ी ज़्यादा साथ दिया था। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपको पता होना चाहिए। आगे चलेंगे friends, important writer and poets. Important writes writer and poet की बात करते हैं तो फ्रेंड्स अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन है जो कि हमारे विलियम वर्ड्सवर्थ के बाद पोइट लॉरिएट बने थे फ्रेंड्स। और बात कर लेते हैं इनके इंपॉर्टेंट वर्क की, तो फ्रेंड्स ये, ये यूलाइसिस के लिए जाने जाते हैं, मोड जो इनका अदर इंपॉर्टेंट वर्क रहता है फ्रेंड्स। और अल्फ्रेड टेनिसन है फ्रेंड्स वो लेडी ऑफ स्लोट के लिए जाने जाते हैं। इन मेमोरियम इन्होंने एक एलिजी लिखी थी फ्रेंड्स जो ऑथर हेलम की याद में लिखी थी, जो इनके क्या थे, ऑथर हेलम इनके फ्रेंड थे। The princess also an important poem, luckily hall और यहाँ पे रहती है फ्रेंड्स यूलाइसिस ऑफ किंग और टिम्बकटू क्वीन मैरी है, ये इनके इंपॉर्टेंट वर्क हैं। यहाँ पे इन्होंने ऑक्टोसिलेबिक क्वाट्रेन का यूज किया था फ्रेंड्स। ऑक्टोसिलेबिक क्या होता है फ्रेंड्स, जिसमें जो सिलेबल होता है ना हमारा आयम्बिक पेंटामीटर, तो उसी के एक ये टाइप रहती है फ्रेंड्स ऑक्टोसिलेबिक। आगे चलेंगे रॉबर्ट ब्राउनिंग। रॉबर्ट ब्राउनिंग है फ्रेंड्स वो जाने जाते हैं आ, हमारे मोनोलॉग के लिए जाने जाते हैं। इन्होंने काफ़ी ज़्यादा मोनोलॉग लिखे हैं। मोनोलॉग क्या होता है, जिसमें एक बंदा होता है वो अपने आप से बातें करता है, उसकी बात आगे वाला सुने चाहे न सुने। यहाँ दिखाया जाता है कि कई बार आगे वाला जो व्यक्ति होता है वो डेड होता है, लेकिन जो व्यक्ति होता है वो अपनी बातें उसको फिर भी कहता रहता है। आगे वाला आदमी दूसरा आदमी होता है वो सोया हुआ होता है, जबकि वो अपनी बातें करता रहता है। तो उसी को हम क्या बोलते हैं, मोनोलॉग बोलते हैं। तो यहाँ पे बात करें तो इनके जो अर्ली वर्क थे उनमें Pauline, Pericles, Sordillo, the man and the women, the ring and the book, ये इनके प्रीवियस पहले लिखे गए अर्ली लिखे गए वर्क हैं। फिर बात कर लेते हैं इनके लेटर वर्क की, तो उनमें आता है the last ride together, my last duchess, Andrew del Cedro, Rabbi Ben Ezra, Evelyn Hope, Proserpine, A German funeral, the bishop order to his tomb, Fra Lippo Lippi. तो ये इनके वर्क हैं फ्रेंड्स। ये फ्रेंड्स अगर आ जाएं तो हो सकता है आपको याद भी रह जाएं और आप अच्छे से जो राइट ऑप्शन पे क्लिक करके आओ। ठीक है फ्रेंड्स, आगे चलते हैं मैथ्यू अर्नोल्ड। मैथ्यू अर्नोल्ड है फ्रेंड्स, उन्होंने अपने क्रिटिकल वर्क लिखे हैं, जाने जाते हैं as a poet and critic के रूप में ये जाने जाते हैं। ये फ्रेंड्स बिलीव करते हैं कि पोइट्री होनी चाहिए वो इम्पर्सनल होनी चाहिए, ऑब्जेक्टिव होनी चाहिए, मीन्स अपने खुद की पोइट्री नहीं होनी चाहिए कि अपने फीलिंग्स ही लिखते रहो, जैसे दूसरे के ऊपर अपने व्यूज़ देने चाहिए, नेचर के ऊपर, दूसरे बंदे के ऊपर, कोई हमारी सोशल थीम हो उसके ऊपर हमें अपने व्यूज़ रखने चाहिए। तो यहाँ अगर हम बात करें तो इनके इंपॉर्टेंट वर्क हैं the Forsaken Merman, Sohrab and Rustum है, ये इनका एपिक पोइट्री मानी जाती है friends. The study of Celtic literature, ये फ्रेंड्स केल्टिक literature है, ये जो इंग्लैंड के मूल पीपल थे, नेटिव पीपल थे, वे थे फ्रेंड्स केल्टिक, एक क्या था, एक ट्राइब था, तो उनके बारे में है ये स्टडी ऑफ केल्टिक literature. आगे चलेंगे, हमारा नेक्स्ट रहता है द स्कॉलर जिप्सी, बहुत ही इंपॉर्टेंट हमारी पोइट्री रहती है। थायसिस रुग्बी चैपल जो कि हमारी एलिजी है, Dover witch, the memorial verse. ठीक है फ्रेंड्स, आगे इनका क्रिटिकल वर्क रहता है essay on criticism, God and the Bible, ये इनके क्रिटिकल वर्क रहते हैं फ्रेंड्स। क्रिटिकल व्यूज दिए हैं एसेज के ऊपर, गॉड के ऊपर, बाइबल के ऊपर इन्होंने अपने व्यूज रखे हैं। फिर आता है फ्रेंड्स जो हमारी एज थी विक्टोरियन, उसमें एक मूवमेंट चला था प्री राफेलाइट मूवमेंट। ठीक है फ्रेंड्स, जिसमें अगर हम बात करें तो डी जी रोसेटी हैं, विलियम मोरिस हैं, चार्ल्स सबरन है, वो इसमें है फ्रेंड्स, स्विनबर्न। ठीक है, Rossetti and Morris are painter as well as poets. जो रोसेटी थे और जो मोरिस थे वो पेंटर थे। ये जो प्री राफेलाइट का पोइट का जो ग्रुप था फ्रेंड्स, ये पेंटर्स का ग्रुप था फ्रेंड्स। इसमें जो पोइट थे वे साथ साथ में पेंटिंग भी करते थे। तो फ्रेंड्स आगे बात कर लेते हैं कि God beauty like John Keats did, वो ब्यूटी को ही पूजते थे। मीन्स इन्होंने अपने वर्क में ब्यूटी ही दिखाई है, ब्यूटी के बारे में ही बताया है कि इनर ब्यूटी आउटर ब्यूटी, तो ऐसे करके उन्होंने दिखाया है जैसे कि किट्स ने अपनी पोइट्री में यूज किया है, जो अब श्योरिटी होती है ब्यूटी की उसको दिखाया है। आगे चलते हैं फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट रहता है चार्ल्स डिकन्स। चार्ल्स डिकन्स है फ्रेंड्स, वो हमारे विक्टोरियन नोवेलिस्ट हैं, belong to humanitarian movement of Victorian age. ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपसे पूछ लिया जाता कि who has belong to humanitarian movement of Victorian age, तो वहाँ पे हमारा नेम आएगा चार्ल्स डिकन। और ये जाने जाते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट नॉवल के लिए, जो कि फ्रेंड्स पिकविक पेपर्स है। ठीक है, डेविड कॉपरफील्ड है, ओलिवर ट्विस्ट है, हार्ड टाइम्स है, टेल ऑफ टू सिटीज है, और बर्नाबी बर्नाबी रूब है, तो उसके लिए जाने जाते हैं फ्रेंड्स। देखना आगे जो हमारा the tale of two cities है, ये जो फ्रेंच रिवोल्यूशन है उसके ऊपर बेस्ड है। फिर आगे आता है इनका ब्लिक हाउस जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, निकोलस निकबाई, ग्रेट एक्सपेक्टेशन और एन कमर्शियल ट्रैवलर, तो ये का, काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्क के लिए जाने जाते हैं फ्रेंड्स। ठीक है, तो आपको ये वर्क भी कर लोगे ना फ्रेंड्स जो मैं इस क्लास में करवा रही हूँ, तो हो सकता है कि आपका जो पेपर है उसमें काफ़ी ज़्यादा आपके क्वेश्चन हैं वो अटैम्प्ट हो जाएँ।
आगे चलते हैं विलियम मैकफिस थिकरे। तो यहाँ पे जो थिकरे हैं फ्रेंड्स, उनका बिलीव था कि सोसाइटी होती है फ्रेंड्स, उसको हम आर्ट और literature से सुधार सकते हैं, उसमें इम्प्रूव कर सकते हैं। तो किसी भी तरह की जो सोसाइटी होती है, अगर उसमें पब्लिश किए जाएंगे अच्छे अच्छे वर्क, तो लोग उन वर्क को पढ़ के अपनी जो मेंटलिटी है उसको सुधार सकते हैं। तो ये कहना था विलियम मैकफिस थिकरे का। तो फ्रेंड्स ये क्या कहते हैं कि ये जाने जाते हैं मास्टर ऑफ आयरनी, जो आयरनी हमारा फिगर ऑफ स्पीच है उसके लिए ये जाने जाते हैं। वैनिटी फेयर इनका इंपॉर्टेंट वर्क रहता है। हिस्ट्री ऑफ पेंडिनिस ये भी इनका इंपॉर्टेंट वर्क है। The book of snobs, Lowells of widowers, ठीक है, ये इनके इंपॉर्टेंट वर्क हैं फ्रेंड्स। और आगे आती है हमारी ब्रोंटी सिस्टर। ब्रोंटी सिस्टर की अगर हम बात करें तो फ्रेंड्स ब्रोंटी तीन सिस्टर हैं फ्रेंड्स जो अपने वर्क किसी दूसरे नाम से पब्लिश करवाती हैं। Because of जो हमारी नाइनटीन सेंचुरी है फ्रेंड्स, उसमें वुमेन राइटर को इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती है, उनके वर्क ज़्यादा पसंद नहीं किए जाते थे लोगों के द्वारा। तो इन लेडी जो ये लेडीज़ थी, इन्होंने सोचा कि क्यों ना अपने वर्क जो मेल राइटर के नाम से पब्लिश करवाया जाए, इसलिए इन्होंने अपने नेम थे वो अलग अलग राइटर्स के द्वारा अलग अलग नेम के द्वारा पब्लिश करवाए हैं। जिनमें हमारा पहले जो सिस्टर आती है वो आती है चार्लोटे ब्रोंटे, जिन्होंने लिखा था the professor Jane Eyre. Jane Eyre है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट नॉवल माना जाता है फ्रेंड्स। फिर आता है हमारा जॉर्ज इलियट, जो हमारी जो हमारे बीच की जो हम कह सकते हैं कि मिडल सिस्टर रहती हैं, जिन्होंने अपना जिनका इंपॉर्टेंट वर्क है वो क्या है वदरिंग हाइट, जो कि एमए के सिलेबस में लगा हुआ था फ्रेंड्स। काफ़ी अच्छा है ये नॉवल, मैंने इसको रीड किया हुआ है फ्रेंड्स। फिर आता है हमारा एनी ब्रोंटे। एनी ब्रोंटे हैं फ्रेंड्स, उन्होंने एग्नेस ग्रे नाम से अपने नॉवल को पब्लिश करवाया है। और एक्टिन बेल है वो इनका इंपॉर्टेंट सॉरी जो इनका पब्लिश्ड नेम है फ्रेंड्स, जो इन्होंने इशू करवाया है अपना नेम। आगे आता है जॉर्ज इलियट। जॉर्ज इलियट का पेन नेम है फ्रेंड्स, वो क्या है pen name Mary Annie Evan, ठीक है, इस नाम से इन्होंने अपने वर्क हैं वो इशू करवाए हैं। मिडल मार्च इंपॉर्टेंट वर्क है, रोमेला, एडम बेब और मिल ऑन दी फ्लोस, ये इनके इंपॉर्टेंट वर्क हैं फ्रेंड्स, ठीक है। आगे चलते हैं, ये माइनर पोइट और राइटर होते हैं फ्रेंड्स, इनको भी करना जरूरी होता है, कई बार इनसे भी क्वेश्चंस पूछ लिया जाता है और हम सोचते हैं कि ये तो हमने पढ़ा ही नहीं, ठीक है, इसलिए मैंने कुछ माइनर से ऐड करवा रखे हैं इसमें। आगे चलते हैं, वोल्टर हेराल्ड पेटर। फ्रेंड्स अब शायद आपको वॉइस साउंड की यहाँ पे प्रॉब्लम होगी, तो फ्रेंड्स थोड़ा सा एडजस्ट करिएगा। मैं इसकी जो पीडीएफ है वो भी टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूंगी और आप ये भी सुन लो, ठीक है। तो फ्रेंड्स जो हमारे वोल्टर हेराल्ड पेटर हैं फ्रेंड्स, उन्होंने एक टर्म कॉइन की थी arts for art, art for art sake, ठीक है, जो कि किससे रिलेट करती है, एस्थेटिक क्वालिटी से रिलेट करती है, ठीक है। और इन्होंने क्या किया था फ्रेंड्स, इनका एक ऐसे था दी रेनेसा, उससे इनको काफ़ी ज़्यादा फेम मिली थी, ठीक है, दी रेनेसा से। आगे आता है टॉमस हार्डी। टॉमस हार्डी जाने जाते हैं हमारा स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस के लिए जाने जाते हैं। इनके इंपॉर्टेंट वर्क की अगर हम बात करें तो इन्होंने नॉवेल्स लिखे हैं फ्रेंड्स, पोइट्री भी की है कुछ। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट नॉवल है उनमें under the green wood tree, जो कि 1877 में पब्लिश करवाया गया था। फिर आता हमारा डिस्परेट रेमेडीज जो कि 1871 में। ये फ्रेंड्स सीक्वेंस में मैंने लिख रखे हैं, आप सीक्वेंस में याद करना, कई बार सीक्वेंस में लगाना पूछ लिया जाता है। A pair of blue eyes, far from the madding four, far from the maddening war, the return of the native, the mayor of Casterbridge, Tess of the D'Urbervilles, ये इनके इंपॉर्टेंट नावल है फ्रेंड्स। आगे चलते हैं, Jude the obscure, the tempt mayor, tempt mayor. आगे आता है हमारा the Woodlanders, life's ironies, Wessex poem और डांस्ड poetical work under the back background of Napoleon struggle against Europe. तो फ्रेंड्स जो हमारे वेसेक्स पोएम है फ्रेंड्स, थॉमस हार्डी ने, जैसे हमारे आर के नारायण हैं उन्होंने अपने वर्क में मालगुडी को एक फिक्शनल टाउन की तरह यूज किया है, वैसे ही थॉमस हार्डी है उन्होंने वेसेक्स को एज ए टाउन के लिए रूप में यूज किया है। अपनी जो पोइट्री है, अपने जो वर्क हैं उनका एक सेटिंग प्लेस रखा है फ्रेंड्स। जो ज़्यादातर इनके वर्क हैं उनकी सेटिंग इन्होंने कहाँ पे रखा है, वेसेक्स में रखी है फ्रेंड्स, ठीक है। आगे चलेंगे फ्रेंड्स नेक्स्ट के ऊपर, माइनर पोइट्स एंड राइटर यहाँ पे मैंने मेंशन किए हैं। तो फ्रेंड्स उनमें अगर हम बात करें तो जॉन रस्किन, जॉन रस्किन है वो जाने जाते हैं टू दिस लास्ट, ठीक है फ्रेंड्स। और ये गांधी से ज़्यादा, बहुत ज़्यादा इंप्रेस थे फ्रेंड्स, इन्फ्लुएंस थे, इसलिए इन्होंने अपने वर्क में गांधी के कुछ फैक्ट है उनको भी डाला है। Seven stones of Venice, modern painters, the seven lamps of architecture, ये इनका वर्क रहता है। तो ये इंपॉर्टेंट वर्क यहाँ पे मैंने मेंशन किया है। वैसे तो एक राइटर होता है फ्रेंड्स, वो हज़ारों वर्क लिखता है, इतने कैसे हम इंक्लूड करें। फिर भी फ्रेंड्स कुछ ऐसे वर्क होते हैं जो बार बार रिपीट किए जाते हैं, उनको हम इंपॉर्टेंट मान के इंक्लूड कर लेते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। आगे आता है हमारा एलिजाबेथ बैरेट ब्राउनिंग, जो कि फ्रेंड्स रॉबर्ट ब्राउनिंग की वाइफ हैं। इन्होंने एक वर्क लिखा था एन एसे ऑन मैन, जो कि फ्रेंड्स रॉबर्ट ब्राउनिंग के कोलाबोरेशन में लिखा था, ठीक है फ्रेंड्स। वैसे तो इन्होंने पोइट्री भी लिखी है काफ़ी ज़्यादा। डब्ल्यू एच लॉन्ग फेलो, तो डब्ल्यू एच लॉन्ग फेलो है वो क्या है, मेनली एक पोइट है फ्रेंड्स, जिन्होंने क्या लिखा है, pilgrimage beyond the sea, Hyperion और voices, voices of the night, the Spanish student, ये एक पोइटिक ड्रामा रहता है इनका। तो ये कुछ वर्क है फ्रेंड्स माइनर पोइट्स का। रॉबर्ट लुइस स्टीवेंसन, जो कि friends doctor Jekyll and the mister Hyde, इनका वर्क नॉवल रहता है। किडनैप्ड ऑल्सो एक नॉवल है फ्रेंड्स इनका। न्यू अरेबियन नाइट्स, ये भी इनका क्या है, ये अरेबियन नाइट क्या था फ्रेंड्स, जो अलिफ लैला थी, इन्होंने लिखे हैं, अपने वर्क लिखे हैं। The black arrow, the wrong box, तो ये आपको करके जाना फ्रेंड्स, कई बार क्वेश्चन आ जाता है इनसे। आगे आता है friends A Algernon Charles Swinburne, ये इनका पूरा नेम है फ्रेंड्स, जो कि पोइट और क्रिटिक है, known as last Victorian, Victorian poet. ये क्या माना जाते हैं, लो लास्ट विक्टोरियन पोइट माने जाते हैं। इन्होंने क्या किया था, क्या क्या इंपॉर्टेंट इन्होंने वर्क लिखे हैं, तो उसमें अगर हम बात करें तो Tristram of Lyonesse, song of Italy, student study of Shakespeare, the age of Shakespeare, a study of William Blake, a note on Charlotte Bronte, love's cross current. तो ये इन्होंने नोवेल लिखे हैं फ्रेंड्स, एक बार देख लेना फ्रेंड्स।
आगे चलेंगे, टॉमस सेले, कार्ले भी कह सकते हैं, Thomas Carlyle, known as the director of Victorian age. ठीक है फ्रेंड्स, कई बार पूछ लिया जाता है who is, who has been called director of Victorian age, तो यहाँ पे हमारा आंसर रहेगा Thomas Carlyle. History of Frederick the Great, इन्होंने फ्रेडरिक द ग्रेट है उसके बारे में अपना व्यूज दिया है। फ्रेंच रिवोल्यूशन के ऊपर भी इन्होंने वर्क लिखे हैं। पास्ट एंड प्रेजेंट ये भी इनका एक वर्क है फ्रेंड्स। एलिजाबेथ गास्केल जो कि नॉवलिस्ट, स्टोरी राइटर, बायोग्राफर हैं फ्रेंड्स, इन्होंने क्या लिखा है, सा-, साल्वियाज लवर लिखा है, वाइफ्स एंड डॉटर लिखा है, बायोग्राफी ऑफ चार्लोटे ब्रोंटे लिखा है फ्रेंड्स। तो ये कर लेना। अब आती है फ्रेंड्स हमारी लास्ट एज आती है, जिसकी अगर हम बात करते हैं तो मॉडर्न एज, और इसके बाद फ्रेंड्स हमारा रहेगा इंडियन literature और अमेरिकन literature, उसको हम एक क्लास में इंक्लूड करेंगे फ्रेंड्स। आज ये क्लास बहुत बड़ी हो गई है तो उस क्लास में हम दोनों जो कंट्रीज हैं उनके literature को लिखेंगे, याद करेंगे, और वो मैं बहुत पहले ही मीन्स जो हमारा Nvs का एग्जाम होने वाला है उससे पहले ही आपके लिए अपलोड करूँगी। तो फ्रेंड्स कंटिन्यू बने रहेगा हमारे साथ। तो फ्रेंड्स देखना, मॉडर्न जो हमारी सोसाइटी, मॉडर्न जो हमारा literature लिखा गया वो ट्वेंटी सेंचुरी का literature है, जिसमें फ्रेंड्स क्या दिखा गया है, रूरल जो क्लास है, अर्बन जो क्लास है उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा literature है वो लिखा गया है। क्वीन विक्टोरिया की डेथ होने के बाद एडवर्ड सेवन्थ होते हैं, वो क्या बनते हैं, राजा बनते हैं। और उनके बाद कौन आते हैं फ्रेंड्स, उनके बाद आते हैं जॉर्ज आते हैं, जॉर्ज फिफ्थ आते हैं। जॉर्ज फिफ्थ के बाद एलिजाबेथ टू आती है, जिसकी हाल ही में डेथ हुई थी फ्रेंड्स। ठीक है, आपने देख, आपने सुना होगा इंग्लैंड में अभी हुई थी, लगभग हंड्रेड प्लस उनकी एज हो गई थी फ्रेंड्स। ठीक है, अब क्या होता है कि फ्रेंड्स जो मॉडर्न literature था उसकी थीम क्या-क्या बनती है, तो उनकी जो थीम थी वो क्या थी, इकोनॉमिक जो क्राइसिस हुए थे, जो अकाल पड़े थे फ्रेंड्स, जो मंदी आई थी आर्थिक, उसको लेकर literature लिखा गया। टाइटैनिक जो सिंक हुआ था उसके ऊपर literature लिखा गया फ्रेंड्स। और क्या था, वर्ल्ड वॉर हुई थी फर्स्ट और सेकंड, उनको लेकर अपने literature लोगों को द्वारा लिखा गया था। अब कहता कि फ्रेंड्स इस एज में इन्वेंशन हुआ था कंप्यूटर का, माइक्रोफोन का, इंटरनेट का, और जो अलग से हम सैटेलाइट वगैरह हम कह सकते हैं तो उनका भी इन्वेंशन हुआ था। तो इस एज को भी हम एज ऑफ इन्वेंशन इसको कह सकते हैं। और फिर आता है रशियन रेवोल्यूशन हुई थी फ्रेंड्स। लिटरेरी करेक्टरिस्टिक्स हैं काफ़ी ज़्यादा, जिसमें हम स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस यूज की गई थी, काफ़ी ज़्यादा मोमेंट चले हैं फ्रेंड्स इस एज पे, इस, इस जो मॉडर्न एज है इसमें। अब बात कर लेते हैं कि हमारे इंपॉर्टेंट जो हमारे पोइट राइटर बनते हैं, तो उनमें आता है हमारा टॉमस हार्डी, जिसको हम पहले ही क्या कर चुके हैं, डिस्कस कर चुके हैं, तो अब हम इसको डिस्कस नहीं करेंगे। अब आता हमारा ऑस्कर विल्दे। ऑस्कर विल्दे हैं फ्रेंड्स, इनका बर्थ हुआ था फिफ्टीन एटीन फिफ्टी सिक्स में और डेथ हुई थी नाइनटीन हंड्रेड में। ठीक है, क्वाइन इन्होंने क्या चीज़ क्वाइन की थी, आर्ट फॉर आर्ट सेक, जो, अ, वॉल्टर पीटर के द्वारा क्वाइन की गई एक टर्म थी, उसको क्या किया था, लीड किया था फ्रेंड्स। ठीक है, नॉवलिस्ट हैं और ड्रामेटिस्ट हैं ये। और बेसिकली इन्होंने क्या किया था फ्रेंड्स, जो वर्क लिखे थे फ्रेंड्स, ठीक है। तो उनमें जो चाइल्ड चिल्ड्रन से रिलेटेड इन्होंने अपने वर्क लिखे थे, जिसमें हम देखते हैं कि एट्थ क्लास में हैप्पी प्रिंस लगा हुआ है और सेल्फिश जाइंट लगा हुआ है। तो ये वर्क है, ये किसके हैं? ये हमारे जो राइटर रहते हैं ये विल्दे के, ठीक है, उनके हैं। एक इनका इंपॉर्टेंट वर्क रहता है एन आइडियल हस्बैंड, ये इनका काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्क माना जाता है, ठीक है, जो हमारे कौन है ये ऑस्कर विल्दे हैं, ठीक है। आगे चलेंगे वो जोसेफ कॉनराड। जोसेफ कॉनराड है, इनका बर्थ हुआ था 1857 में। वहीं डेथ की अगर हम बात करें तो 1924 में इनकी डेथ हुई थी। नॉवलिस्ट है फ्रेंड्स और राइटर है ये। और before novelist he has an experience of, an आएगा यहाँ पे experience of sailing life and work with an English merchant. अब कहता है कि राइटर बनने से पहले फ्रेंड्स एक काम करते थे एक इंग्लिश मर्चेंट के साथ और इनको सेलिंग का एक्सपीरियंस था, तो उन्होंने सेलिंग के ऊपर भी इन्होंने अपने वर्क लिखे हैं फ्रेंड्स, ठीक है। अब चलते हैं इनके नॉवेल्स के ऊपर, जिनमें आता है लॉर्ड जिम, जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इनका नॉवल रहता है फ्रेंड्स। फिर आता है द हार्ट ऑफ डार्कनेस, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। द निगार ऑफ द नेरिसिस और नोस्ट्रोमो, ठीक है फ्रेंड्स, ये इनके इंपॉर्टेंट नॉवेल्स रहते हैं। अब चलते हैं सैमुअल बटलर के ऊपर। सैमुअल बटलर है फ्रेंड्स, वो क्या है, ओरिजिनली एक नॉवलिस्ट माने जाते हैं फ्रेंड्स, नोन फॉर किसके लिए जाने जाते हैं, the literary bad boy of the Victorians, इसके टाइटल से ये जाने जाते हैं। कौन जाने जाते हैं? सैमुअल बटलर जाने जाते हैं। इनका इंपॉर्टेंट वर्क है इवन हो, ठीक है फ्रेंड्स, और the way of all flesh, ये इनका अदर इंपॉर्टेंट वर्क है। ट्रांसलेट किया था फ्रेंड्स इनने कि क्या, किसको ट्रांसलेट किया था, ओडिसी को किया था, यूटोपिया को, ठीक है फ्रेंड्स, यो जो यूटोपिया है और होमर के जो वर्क है उनको इन्होंने क्या किया है, ट्रांसलेट किया है इंग्लिश में। और ट्रांसलेशन का काम फ्रेंड्स ड्राइडन के द्वारा, पोप के द्वारा भी किया गया है, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट के ऊपर, George Bernard Shaw. George Bernard Shaw हैं वो हमारे मॉडर्न राइटर माने जाते हैं, ऑथर माने जाते हैं फ्रेंड्स, जिनको नोबेल प्राइज मिला था 1925 में नोबेल प्राइज मिला था फ्रेंड्स। ही इज ऑलवेज या used preface to his plays, often preface in longer than plays. अब कहता है कि फ्रेंड्स ये हम ऑलवेज क्या करते थे, जो इनके प्ले होते थे उनके आगे ये प्रीफेस यूज किया करते थे, ठीक है फ्रेंड्स। प्रीफेस होता है प्रस्तावना टाइप का, ठीक है, वो देना। आगे चलते हैं फ्रेंड्स, ये क्या है, एक एसेइस्ट हैं, क्रिटिक हैं, प्ले राइट हैं, सोशल थिंकर हैं। अब बात करते हैं इनके पहले प्ले की। जो इनका पहला फर्स्ट प्ले है वो क्या है, विडोवर्स हाउस, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स लर्न करना। Mrs Warren's Profession, Arms and the Man, Man and Superman, Saint John, the Apple Cart, Major Barbara और पिगमेलियन, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ हम देखते हैं कि जो हमारे राइटर हैं फ्रेंड्स वो काफ़ी बड़े राइटर हैं फ्रेंड्स, और इन्होंने जो अपने वर्क लिखे हैं वो सोसाइटी को लेकर ही लिखे हैं, ठीक है फ्रेंड्स।
आगे चलेंगे, मैन ऑफ डेस्टिनी, ये भी इनका इंपॉर्टेंट वर्क है। कैंडिडा, ये भी इनका इंपॉर्टेंट वर्क है, प्ले है फ्रेंड्स। आगे आता है इनका William Butler Yeats. William Butler Yeats हैं फ्रेंड्स, वो जाने जाते हैं आयरिश प्ले राइट के रूप में। इन्होंने फ्रेंड्स पोइट्री भी की है और साथ ही साथ में इन्होंने क्या लिखे हैं, प्ले भी लिखे हैं। तो he was a great myth maker. ये क्या है फ्रेंड्स, जो मैथोलॉजी होती है उनके ऊपर इन्होंने अपने वर्क लिखे हैं। और जो हमारे केल्टिक जो हमारा एक ट्राइब था उसके ऊपर भी इन्होंने अपने वर्क लिखे हैं। गोट नोबल प्राइज इन 1923 में इन्होंने क्या लिया था, नोबल प्राइज मिला था। और किससे रिलेट करते हैं, राइमर क्लब से ये रिलेट करते हैं। राइमर क्लब कहाँ है भाई, ये जो हमारा आयरलैंड है वहाँ पे ये राइमर क्लब की स्थापना की थी। और ये इसके क्या माने जाते हैं, एसोसिएटर माने जाते हैं। He has written preface to Gitanjali, जो हमारी गीतांजलि है रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखी गई एक जो पोइट्री का कलेक्शन है, सॉन्ग्स का कलेक्शन है, तो उसका जो प्रीफेस है वो डब्ल्यू बी येट्स ने लिखा है। ठीक है फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है अब तक। आगे आते हैं इनके इंपॉर्टेंट वर्क जो कि पोइट्री से रिलेट करते हैं। तो इनमें अगर हम बात करें तो वाइल्ड स्वान एट कुले, ये इनका वर्क माना जाता है, पोइट्री मानी जाती है। द टावर और stay, the second coming very very important, Byzantium, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्क है। The title of the thing falls apart है जो कि चिनुआ अचेबी का है, वो लिया गया है द सेकंड कमिंग से लिया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, और यहाँ पे क्रिश्चियनिटी के बारे में बताया है कि एक बार जन्म होके भगवान फिर से आएंगे, ये ऐसे करके इस थीम को दिखाया है, मैथोलॉजी को इन्होंने दिखाया है। फिर देखते हैं friends, the lake Isle of Innisfree, ये भी एक इनिस्फ्री जो कि हमारा यूटोपिया है उसी तरह इनिस्फ्री है, इसको दिखाया गया है कि एक पीस शांति से भरा हुआ एक स्थान है और पोइट वहाँ पे जाना जाता है। डेथ, डेथ होती है वो फ्रेंड्स ज़रूर आएगी, चाहे कितना भी कोई बचने की कोशिश कर ले, ये राइटर ने बताया है। अंडर बेन बबन, ठीक है मैम। आगे चलते हैं, प्ले प्रेयर आएगा फ्रेंड्स, ये प्लेयर नहीं है, prayer, prayer, a prayer for my daughter, ये इन्होंने ये पोइट्री की है, अपनी लड़की के लिए की है, जब इनकी लड़की थी उसके लिए ये वर्क लिखा है फ्रेंड्स, अपनी बच्ची को डेडिकेट करके। ये ही रोट 26 प्लेज, उनमें इन्होंने क्या लिखा, फार्सिस लिखा, वर्स प्ले लिखा, फोक ड्रामा लिखा फ्रेंड्स। फर्स्ट जो इनका प्ले रहता है वो रहता है the lord of hearts desire, ये इनका फर्स्ट प्ले रहता है फ्रेंड्स। ठीक है, आगे चलते हैं जॉन गाल्सवर्दी। जॉन गाल्सवर्दी हैं वो one of the most important writer poet माने जाते हैं फ्रेंड्स, जिनको नोबेल प्राइज मिला था। कब मिला था, 1932 में इनको नोबेल प्राइज मिला था। और इन्होंने कहा है कि literature is its own reward, कि अपने आप में literature लिखना ही अपने आप में एक अवार्ड जीतने जैसा काम है, ये इन्होंने लिखा है literature के बारे में। इनके जो इम्पोर्टेंट वर्क है उनकी अगर हम बात करें तो वो है द सिल्वर बॉक्स, जो कि थर्ड एक्ट प्ले रहता है, जो कि कॉमेडी की फॉर्म में लिखा है। जॉन सिन जॉन, ये इनकी पोएम, इन, इनका क्या नाम है, पिन पेन नेम है फ्रेंड्स। जो पेन नेम होता है ना, जैसे हमने देखा था कि जो एस चार्ल्स लम का इलिया है, इसी तरह इनका पेन नेम क्या है, जॉन सिंजोन। आगे है द स्किन गेम, ये भी इंपॉर्टेंट इनका क्या रहता है, वर्क रहता है फ्रेंड्स, प्ले रहता है। The man of prosperity property, ये भी इनका इंपॉर्टेंट रहता है जॉन गाल्सवर्दी का। फिर आता है इनका स्ट्राइफ जस्टिस लॉयल्टीज, ये जो टाइटल दिए गए हैं यही इसमें थीम दिखाई गई फ्रेंड्स। फोर स्टाइल सागा नोवेल है फ्रेंड्स, एक नोवेल्स की सीरीज है। द मॉब एस्केप, ठीक है फ्रेंड्स, तो ये इनके इंपॉर्टेंट वर्क हैं जॉन गाल्सवर्दी के। अब आता है हमारा टी एस इलियट, जो कि पोइट राइटर हैं, क्रिटिक हैं फ्रेंड्स हमारी मॉडर्न एज के। तो फ्रेंड्स इनका पूरा जो नेम है वो क्या है, टॉमस स्ट्रेन इलियट, और ये अमेरिका में इनका बर्थ हुआ था, जबकि फ्रेंड्स 1927 में ये इंग्लैंड में शिफ्ट हो गए थे और 1948 में इनको क्या मिला था, नोबेल प्राइज मिला था फ्रेंड्स। और क्या है ये director of Faber Faber publishing house के ये क्या रहे हैं, डायरेक्टर रहे हैं। एडिटर ऑफ द क्राइटेरियन के ये एडिटर रहे हैं। क्राइटेरियन क्या है फ्रेंड्स, एक मैगजीन है फ्रेंड्स, ठीक है। पोइट्री का first collection of poetry Prufrock and other observations के नाम से पब्लिश करवाया है इनका पहला कलेक्शन ऑफ पोइट्री। कब करवाया था, 1917 में पब्लिश करवाया था। फिर फ्रेंड्स इनका एक एपिक वर्क आता है, हम कह सकते हैं उसको, वो आता है हमारा द वेस्टलैंड, ठीक है। वेस्टलैंड है फ्रेंड्स, वो एक पोइम है फ्रेंड्स जो कि कैंटो में, फाइव कैंटो में, यहाँ एक्ट नहीं आएगा फ्रेंड्स, कैंटो फाइव कैंटो में ये लिखी गई एक पोइम है फ्रेंड्स वेस्टलैंड। और बात कर लेते हैं फोर क्वाट्रेन जो कि कलेक्शन है फोर लॉन्ग पोइम्स का। अब बात कर लेते हैं इनके जो प्लेज हैं, प्लेज कौन कौन से हैं, मर्डर इन कैथेड्रल जो कि नाइनटीन थर्टी फाइव में पब्लिश करवाया गया एक पहला इनका पोइटिक वर्क है। पोइटिक वर्क क्या होता है फ्रेंड्स, जो कि पोइट्री के फॉर्म में लिखा गया एक वर्क जिसको हम क्या नहीं करवा सकते, पब्लिश सॉरी ड्रामा की तरह परफॉर्म नहीं करवा सकते स्टेज के ऊपर, ये नोवेल की तरह हम पढ़ते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। उसको हम बोलते हैं क्लोसेट प्ले या पोइटिक प्ले, वर्स प्ले भी हम उसको बोल सकते हैं। द फैमिली रीयूनियन जो कि 1939 में पब्लिश करवाया गया एक प्रोज वर्क है फ्रेंड्स, ठीक है। फिर बात कर लेते हैं कॉकटेल पार्टी जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हमारा वर्क रहता है, 1949 में पब्लिश करवाया गया था। कॉन्फिडेंटल क्लर्क है वो 1953 में पब्लिश करवाया गया था, वो हमारा इंपॉर्टेंट वर्क है। फिर आता है हमारा जॉर्ज मूरे। जॉर्ज मूरे हैं फ्रेंड्स, वो जाने जाते हैं जो काफ़ी ज़्यादा, जो जेम्स जॉयस हैं उनसे काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस हुए हैं और confession confessions of a young man के लिए जाने जाते हैं, जो कि फाइव एक्ट का एक हमारा प्ले रहता है फ्रेंड्स, ठीक है, जॉर्ज मूरे। आगे चलेंगे वर्जीनिया वुल्फ। वर्जीनिया वुल्फ है फ्रेंड्स, वो काफ़ी ज़्यादा यूज करती थी स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस को अपने प्लेज में, जिन्होंने लिखा ओरलैंडो ए बायोग्राफी लिखी थी जो कि एक नोवेल की फॉर्म में है, टू द लाइट हाउस जो कि एक वर्क है, a room on of one's own ये एक नॉन फिक्शन वर्क है। अब आप बताइएगा कि नॉन फिक्शन होती क्या है। जैसा कि मैंने पहले जो हमारा वर्क था, सॉरी जो हमारी क्लास हुई थी लिटरेरी और डिवाइसेस को लेकर, उसमें मैंने बताया है कि जो फिक्शन होती है, नॉन फिक्शन होती है, वो क्या होता है। तो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि क्या होती है।
अब आता है हमारा रुडियार किपलिंग। रुडियार किपलिंग है फ्रेंड्स, उनको भी नोबेल प्राइज मिला था। कब मिला था? 1907 में मिला था फ्रेंड्स। और ये चिल्ड्रंस वर्क के लिए जाने जाते हैं। इन्होंने इनकी जो बुक्स हैं वो फ्रेंड्स हमारी थर्ड क्लास फोर्थ क्लास ऐसे करके लगी हुई हैं। और इनमें इनकी इंपॉर्टेंट बुक का जो नेम आता है वो आता है जंगल बुक, ठीक है। ये एक स्टोरी कलेक्शन है फ्रेंड्स। आगे इनका वर्क आता है किम गोट नोबेल प्राइज, जिसके ऊपर इनको क्या मिला था? नोबेल प्राइज मिला है किम के ऊपर। आगे आता है W H Auden. W H Auden है फ्रेंड्स, उनको क्या मिला था? पुलिजर प्राइज मिला था। और पुलिजर प्राइज होता है फ्रेंड्स वो जर्नल्स के लिए मिलता है, जो जर्नलिज्म होता है उसके लिए मिलता है फ्रेंड्स, ठीक है। इनकी फर्स्ट बुक थी वो पोएम पोइट्री से रिलेटेड थी, जो कि ट्वेंटी थ्री एज में इन्होंने पब्लिश करवाई थी। एज ऑफ नेक्स्ट सिटी इनका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वर्क है फ्रेंड्स, इसको याद रखना। एंड नॉन सिटीजन ये भी इनका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्क है, जो डब्ल्यू एट्स की मेमोरी में इन्होंने लिखा था, ठीक है। तो आपको ये ध्यान में रखना है। आगे चलते हैं E M Forster. E M Forster हैं फ्रेंड्स, वो जाने जाते हैं अपने वर्क के लिए ए पैसेज टू इंडिया, जो कि इंग्लैंड और भारत के जो रिलेशनशिप है उनको इसमें दिखाया गया है, ए पैसेज टू इंडिया। और इनका जो फर्स्ट नॉवल रहता है वो रहता है where angels fear to tread, ठीक है फ्रेंड्स। ये भी दोनों ही इंपॉर्टेंट काफ़ी वर्क, जो इंपॉर्टेंट वर्क है ये दोनों ही। और इनको नॉमिनेशन, इनका नॉमिनेशन किया गया था फ्रेंड्स नोबेल प्राइज के लिए, लेकिन इनको जो प्राइज है वो मिला नहीं, ठीक है। ये बात आपको ध्यान में रखनी है, कई बार ऑप्शन में आ जाता है कि इनमें से किसको नोबेल प्राइज नहीं मिला है, ठीक है। आगे चलते हैं D H Lawrence. D H Lawrence है फ्रेंड्स, वो नॉवलिस्ट हैं, राइटर हैं, ऑथर हैं और जाने जाते हैं अपने सन्स एंड लवर के लिए, दी रेनबो के लिए, women in love, lady Chatterley's lover, the fox और वाइट पिकॉक के लिए, वाइट पिकॉक के लिए जाने जाते हैं। तो फ्रेंड्स ये सन्स एंड लवर है फ्रेंड्स, ये इनका सेमी ऑटोबायोग्राफिकल एक नोवेल है फ्रेंड्स, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। James Joyce, James Joyce is the most important writer that is use या founder of stream of consciousness. ये फ्रेंड्स इनका एक वर्क था यूलाइसिस, जो कि 1906 में पब्लिश करवाया गया था। और जो इसका टाइटल है वो कहाँ से लिया गया था, जो होमर का ओडिसी था वहाँ से इस टाइटल को उठाया गया था। और फिर आता है इनका डबलिनर, जो कि कलेक्शन ऑफ शॉर्ट स्टोरी है। एग्जाइल्स है वो एक प्ले है फ्रेंड्स, 1918 में पब्लिश करवाया गया एक वर्क है। फिर चलेंगे फ्रेंड्स इनके आगे ग्राहम ग्रीन के ऊपर। जो ग्राहम ग्रीन है उनका पूरा नाम है हेनरी ग्राहम ग्रीन, जो कि नॉवलिस्ट है फ्रेंड्स, जो जाने जाते हैं अपने the power and the glory के लिए, जो कि एक गोथिक नावल है। गोथिक नावल क्या होता है फ्रेंड्स, जिसमें नॉवल होता है ना उसमें हमें दया आए, उसमें किसी को, किसी की परेशानी को शो किया जाए, दुख को, उदासी को दिखाया जाता है, वो होता है हमारा गोथिक नावल।
और क्या वर्क है फ्रेंड्स, ये शॉर्ट लिस्टेड किए गए थे नोबेल प्राइज़ के लिए, दो बार शॉर्ट लिस्टेड किए गए थे, उन्नीस सौ छियासठ में भी और सड़सठ में भी ये शॉर्ट लिस्टेड किए गए थे। द मैन विद इन, ये इनका इंपॉर्टेंट वर्क है। The heart of the matter very very important work. The third man, सारे वर्क काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स ग्राहम ग्रीन के, तो आपको पता होना चाहिए। आगे आता हमारा इजरा पाउंड। इजरा जो पाउंड है, इजरा पाउंड है वो अमेरिकन पोइट है फ्रेंड्स, पोइट हैं और इनका पूरा नाम है Ezra Weston Loomis Pound, Pound, Pound बोला जाएगा वैसे तो। द कैंटोस है जो कि इनका अनफिनिश्ड वर्क है फ्रेंड्स। ये मैंने इसलिए लिख दिया, कई बार ये पूछ लिया जाता है कि जो वर्क अनपब्लिश्ड अनफिनिश्ड है वो वर्क बताओ, तो वो रहता है हमारा कैंटोस। फिर आता है friends William Gerald Golding. William Golding है फ्रेंड्स, उनको नोबेल प्राइज मिला था 1983 में मिला था फ्रेंड्स। किसके लिए मिला, मिला था? लॉर्ड ऑफ फ्लाइज के लिए मिला था फ्रेंड्स, ठीक है। और बाकी जो इनके इंपॉर्टेंट जो वर्क है उनमें आता है to the end of the earth, और बुकर प्राइज मिला था rites of passage, Lord of the flies ये पब्लिश हुआ था 1954 में, और जबकि इनको प्राइज मिला था 1983 में, ठीक है फ्रेंड्स। तो कभी भी इनको नॉमिने-, नॉमिनेट किया जा सकता है प्राइज़ के लिए, और कभी, कभी भी इनको नोबेल प्राइज़ है वो मिल सकता है। ये ज़रूरी नहीं कि जिस साल में इन्होंने पब्लिश करवाया हो उसी साल में इनको प्राइज़ मिल जाए। फिर चलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वर्क के, अ, राइटर के ऊपर, जो कि आई ए रिचार्ड हैं फ्रेंड्स, जो कि फ्रेंड्स इवोन आर्मस्ट्रॉन्ग रिचर्ड के नाम से जाने जाते हैं, क्रिटिक एजुकेटर हैं फ्रेंड्स, जाने जाते हैं the meaning of the meaning के लिए, जो कि 1923 में पब्लिश करवाया गया एक वर्क है। और इसी के साथ हमारे जो आज की जो क्लास है वो कंप्लीट हुई। आगे जो क्लास होगी फ्रेंड्स उसमें हमें अमेरिकन और इंग्लिश, अ, राइटिंग है उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट राइटर्स पोइट्स को करेंगे। और इसी के साथ have a good day and best of luck.